ऑडिबल है? सब लोग थे या कोई पहली बार आया? कोई पहली बार तो नहीं आया? अच्छा, आप पहली बार आओ। चलो, कुछ याद है कहाँ पे थे हम लोग? मुझे आज टाइम लगेगा, कहाँ पे थे? अच्छा ठीक है। अच्छा, बजट का जो है ठीक है, ये शुरू नहीं हुआ ना अभी, क्योंकि यहाँ से <clears throat> आ, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, वो कहाँ है? अच्छा इधर है। देखो हम लोग बेसिकली पढ़ रहे हैं बजट, ठीक है। तो बजट हम भी बनाते हैं, आप भी बनाते हो, और बजट सरकार भी बनाती है। तो बजट में होता क्या है? बजट कब का बनता है, पास्ट का कि फ्यूचर का? फ्यूचर का। तो बजट क्या है बेसिकली? अब जैसे कौन सा महीना, अक्टूबर है ना, तो अगर आपसे कहा जाए कि नवंबर का बजट बनाइए तो क्या करोगे? रफली आप एस्टिमेट करते हो कहाँ कहाँ से कितना पैसा आएगा और कहाँ कहाँ कितना जाएगा। तो चूंकि अभी आप लोग छात्र हैं तो कमाई का साधन तो एक ही है, लेकिन खर्चे बहुत सारे हैं। लेकिन अगर आप अपने पेरेंट्स की बात करें तो हो सकता है उनके पास इनकम का एक से ज़्यादा क्या हो, स्रोत हो। तो हम सब लोग बजट बनाते हैं। तो बजट बनाने से फ़ायदा क्या है कि एक हमें रफ आइडिया हो जाता है कि अगले महीने हमारी वित्तीय स्थिति कैसी रहेगी। तो यही काम सरकार भी करती है, हम लोग भी करते हैं और गवर्नमेंट भी करती है कि बजट हमेशा फ्यूचर का है, और बजट चूंकि फ्यूचर का है तो साइंटिफिकली वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होगा, क्योंकि फ्यूचर एकदम क्या है, अनसर्टेन है ना, कि पता चला कि कुछ अननोन इनकम तो होता नहीं है, जितना है उससे कम ही आएगा लेकिन ज़्यादा नहीं आएगा। लेकिन कुछ खर्चे ऐसे आ गए जिसका प्रावधान आपने बजट में नहीं किया था। मौसम चेंज हो रहा है, बीमार पड़ गए, हज़ार दो हज़ार क्या हो गया, खर्च हो गया, और आप कहते हो इस साल का बजट मेरा क्या हो गया, गड़बड़ा गया। तो ये चीज़ें देखिए होगी, बिल्कुल होगी, क्योंकि बजट हमेशा फ्यूचर का होता है। तो फ्यूचर चूंकि बड़ा ही अनसर्टेन है, तो क्या हम बजट बनाएं? कुछ लोग कहते हैं कि वेस्टेज ऑफ टाइम है, लेकिन ऐसा नहीं है। कम से कम बजट बनाने से एक रफ आइडिया मिलता है। और हम बड़े लेवल पे देखें, सरकार जो बजट बनाती है तो बिल्कुल सेम कपड़े, मैं शुरू से कह रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं, दस मिनट लगेगा, रिपीट होगा। तो हमारे और गवर्नमेंट के बजट में क्या अंतर है? हमारा जो बजट है वो है प्राइवेट बजट, क्योंकि अब जो मैं पढ़ाऊंगा इस वीक उससे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, और पूरा मान चलो प्री से लेकर मेंस तक करीबन साठ से सत्तर परसेंट सिलेबस इसी का हिस्सा है। आ जाइए, आ जाइए, पूछने की जरूरत नहीं है।
तो हमारा जो बजट है वह है प्राइवेट बजट, और सरकार का जो बजट है उसको हम कहते हैं पब्लिक बजट, ठीक है। तो लेकिन बेसिक अंतर क्या है, दोनों बजट में अंतर क्या है? तो बनाने का जो तरीका है ना वो डिफरेंट है, क्योंकि हम लोग जो बजट बनाते हैं तो पहले ध्यान में किसको रखते हैं, अपने इनकम को, और इनकम को ध्यान रखते हुए अपने खर्चे को क्या करते हैं, तय करते हैं वरीयता क्रम के हिसाब से। और जैसे ही सारा इनकम क्या हो जाए, खत्म हो जाए, तो बाकी खर्चे को क्या करते हैं हम लोग, छोड़ देते हैं कि अभी पॉकेट अलाउ नहीं कर रहा है, जिससे हमारा बजट क्या हो, संतुलन में रहे। लेकिन अगर हम सरकार की बात करें, आपने सुना होगा कि हमारे देश का जो बजट है वो हमेशा घाटे का बजट रहा है। घाटा मतलब समझ में आ रहा है, यानी खर्चा ज्यादा और, अरे खर्चा ज्यादा, घाटे का क्या मतलब हुआ, खर्चा ज्यादा और कमाई कम है। तो लेकिन जब से मैं पढ़ा रहा हूं, सिर्फ हमने घाटे का बजट ही देखा है। हमारे टीचर भी यही कहते थे कि हमने भी घाटे का बजट देखा। तो जब इंडियन इकोनॉमी का अध्ययन करते हैं तो कभी भी अधिशेष या सरप्लस का बजट नहीं रहा, और गवर्नमेंट के लाख कोशिश करने के बाद भी ये घाटे की समस्या का समाधान नहीं हुआ है। तो कुछ लोग ये सोचते हैं कि तो बड़ा आसान है कि सरकार भी उसी तरह से आ, काम करे जैसे हम लोग काम करते हैं, यानी उतना ही खर्च करे जितना है, तो घाटा क्या होगा, कम हो जाएगा। कंफर्टेबल हो इस पे पांच आदमी बैठ करके नहीं लिख पाओगे, आराम से, ठीक है, आराम से बैठो कंफर्टेबल में। तो यही कारण है कि हम और आप जिस तरह से बजट बनाते हैं, सरकार उस तरह से बजट नहीं बना सकती। जरा आप लोग शुरू करें तो भारत में जो बजट बनाने की प्रक्रिया है, अच्छा इस बार का बजट का तो फीचर मैं डिस्कस करूंगा ही, सारे कंसेप्ट सेम रहेंगे जो बजट होगा, बजट की क्लास के लिए मैं आऊंगा, लेकिन वही होगा, सिर्फ आंकड़े क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे, कंसेप्ट सारे क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। तो गवर्नमेंट जो बजट बनाती है उसके बनाने का तरीका बिल्कुल अलग है, हमारे आपसे बिल्कुल क्या है, अलग है। और बजट बनाने की जो प्रक्रिया है उसकी शुरुआत होती है, गवर्नमेंट सबसे पहले किसको टारगेट करती है, किसको टारगेट करती है, ग्रोथ रेट, यानी समृद्धि की दर। ग्रोथ का मतलब जिस दर पे उत्पादन में क्या हो रहा है, वृद्धि हो रही है। और शायद अगर आपको याद हो तो मैंने शुरुआती क्लास में पढ़ाया था कि जितने भी हमारे आर्थिक उद्देश्य है, एक्स हो, वाई हो, जेड हो, किसी को भी प्राप्त करने के लिए सबसे पहले क्या जरूरी है, ग्रोथ, उत्पादन का बढ़ना। ये जरूरी है लेकिन पर्याप्त नहीं है। अगर उत्पादन में वृद्धि की दर जीरो है यानी ग्रोथ नहीं है, तो बाकी उद्देश्य का भूल जाइए। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, उत्पादन का बढ़ना, ग्रोथ रेट जरूरी कंडीशन है, ये पर्याप्त कंडीशन नहीं है। लेकिन अगर ग्रोथ रेट मिसिंग है, अगर उत्पादन में वृद्धि नहीं हुई है, तो फिर क्या होगा, जितने भी आर्थिक उद्देश्य हैं वो क्या होगा फिर? नहीं प्राप्त होगा। अब इसी को बाद में लोग टेक्निकली पढ़ेंगे, जीडीपी ग्रोथ रेट सुना होगा, और अभी पूरे दुनिया में सुना होगा कि मंदी का खतरा है, मंदी खतरा है। तो होता क्या है, तो हम लोग बाद में इसको कैलकुलेट करते हैं जीडीपी के टर्म में कि जीडीपी जो है लगातार दो क्वार्टर तक, यानी तीन महीने का एक क्वार्टर होता है, तो दो तिमाही मतलब दो क्वार्टर तक अगर जीडीपी वृद्धि के दर न, ये निगेटिव हो जाए तो फिर माना जाता है कि टेक्निकली वहां पे मंदी आ गया। टेक्निकली क्या हो गया? मंदी आ गया। तो ये समस्या हमारी तो कभी नहीं रही है। हमारे देश में समस्या सप्लाई की है, ना कि किसकी, डिमांड की है। और भारत अभी भी पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा ग्रोथ रेट पे आगे बढ़ रहा है। और यही आपने सुना होगा कि जीडीपी के आधार पे 2030 तक हमारी रैंकिंग कितनी हो जाएगी? तीसरी हो जाएगी, तीसरी हो जाएगी। उसके बाद देखते हैं, जब आप लोग मेरे एज में आओगे तब तक हो सकता है कि हमारी रैंकिंग और भी अच्छी हो जाए। तो बजट बनाने की प्रक्रिया शुरू होती है किससे? Growth rate. अब ग्रोथ की बात करें तो ग्रोथ का टारगेट क्या हो, तो यहीं पे थोड़ा सा अंतर है। अब की जो पॉलिसी है, पहले क्या होता था कि ग्रोथ का एक हम टारगेट फिक्स करते थे। फॉर एग्जांपल हम कितना लेके चलेंगे, आठ परसेंट, लेकिन एग्जैक्ट आठ परसेंट होगा। ग्लोबलाइजेशन का दौर है, ये अंतर्राष्ट्रीय जगत में जो भी बदलाव होता है उसका सीधा असर किस पे पड़ता है? भारत पे। तो ये आठ परसेंट एक ग्रोथ रेट को लेके चलना वो सही नहीं है। तो अब हमने क्या किया है, एक रेंज तय किया है कि हमारा ग्रोथ रेट इतने से इतने के बीच में रहेगा। जैसे अभी जो वर्तमान साल है उसके बीच में तय हुआ है छह दशमलव एक से छह दशमलव सात या आठ के बीच में। ये ज्यादा व्यवहारिक है, ज्यादा व्यवहारिक है। तो खैर मान के चलो आठ परसेंट कैलकुलेशन को आसान करने के लिए। अब आठ परसेंट के दर पे हमारा उत्पादन बढ़े तो क्या ये ऑटोमेटिक है? ऑटोमेटिकली बढ़ेगा? नहीं। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? एफर्ट लेने पड़ेंगे और खास करके उन सारे खर्चों को बढ़ाना होगा जिससे देश और देश के उत्पादन करने की क्षमता क्या होती है, बढ़ती है। जिसमें याद होगा पूंजीगत व्यय, खास करके इंफ्रास्ट्रक्चर। अगर हम बात करें यूपी का, तो यूपी का जीडीपी दिन पर दिन क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। और अब यूपी का जीडीपी जो है वो माना जा रहा है कि पाकिस्तान की जीडीपी से ज्यादा हो चुका है, ज्यादा हो चुका है। और यूपी सरकार की जो टारगेट है वो है एक ट्रिलियन पे जाने का, एक ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर जीडीपी। सोच सकते हो, यानी भारत का जीडीपी अभी 3.7 है ना, तो यूपी का सिर्फ योगदान कितना होगा? एक ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर, बहुत बड़ा अमाउंट है। ठीक है, क्या यूपी सक्षम है? याद करो उन्होंने पढ़ाया था कि सबसे ज्यादा अगर पोटेंशियल है, क्षमता किसी राज्य में है तो वो कहां है? यूपी है। ये अलग बात है कि यहां पे काम कम और राजनीति ज्यादा होती है। ये अब तो खैर स्टार्टअप आ गया, उस दिन मैंने पढ़ाया था एग्रो स्टार्टअप, याद है ना, उन्होंने पढ़ाया था कि ग्रामीण क्षेत्र में बहुत सारी संभावनाएं हैं। तो अब जो है एग्रो स्टार्टअप का काम शुरू हो रहा है, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, उसको लेके आप स्टार्टअप का काम शुरू कीजिए। देश विदेश पूरी दुनिया में क्या है, खुद ही पढ़ते होगे करंट में कि पूरे दुनिया में फूड का शॉर्टेज है खाने पीने का, और ये प्रॉब्लम अभी क्या होगा, बढ़ेगा ना। तो गल्फ की बात करें, पूरे गल्फ का जो फूड बास्केट है वो कौन है? इंडिया है। ये पूरा गल्फ भोजन के लिए किस पे डिपेंड करता है? इंडिया पे। अगर आप सोचते हो सिर्फ गल्फ नहीं, अभी जो है एक सुना होगा नॉन बासमती राइस को बैन किया था, तो अमेरिका के मॉल में हड़कंप मच गया, वहां पे जिसको जितना मर्जी था चावल खरीद के ले जा रहा है। चाइना की बात करें तो चाइना जो है, चाइना अभी भी खाद्य पदार्थ के मामले में बहुत ही वीक है, सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। चाइना का जो धरती है वो उसका फर्टिलिटी कम होता जा रहा है, और वहां सबसे बड़ी समस्या है वो है पानी की। चाइना में जो पानी है, पीना तो छोड़ दो, इंडस्ट्री में यूज करने के लिए भी पर्याप्त नहीं है, मतलब अच्छा नहीं है। इसलिए देखोगे चाइना का जो विस्तारवादी पॉलिसी है वो किस एरिया को टारगेट करता है, शायद आपने लिंक नहीं किया, जहां पे या तो एग्रीकल्चर के लिए भूमि है पर्याप्त, या जहां पे क्या कहोगे ग्लेशियर्स है, जैसे भारत में अरुणाचल, अरुणाचल पानी के फील्ड में सबसे बेहतर है। अरुणाचल का पानी जो बहुत पानी वहां पे, दूसरा कौन सा था, गलवान, और अभी पाकिस्तान को लोन देता है, पता ही आपको। और चाइना तभी लोन देता है जब कंफर्म हो जाए कि सामने वाला रिटर्न नहीं कर पाएगा। और शर्त के मुताबिक पाकिस्तान का अट्ठाईस हजार स्क्वायर किलोमीटर जो है वो चाइना के पास आ गया। अब चाइना वहां क्या करेगा, खेती करेगा, और खेती करके कहां ले जाएगा, अपने देश में। तो इन सब अगर चीजों को देखें तो उस हिसाब से हम देखते हैं कि इंडिया तो बहुत रिच है आज भी, किसी तरह का कोई शॉर्टेज नहीं है। तो सारी चीजें जितनी भी हैं अगर आप देखोगे, अभी आपका गल्फ में प्रॉब्लम चल रहा है, सबके पीछे अंत में पहुंचोगे कंक्लूजन इकोनॉमी। सबके पीछे क्या कारण है? इकोनॉमी है। अब ठीक है, कहीं पे उसको राजनीतिक रंग दिया जाता है, कहीं पे धार्मिक रंग, लेकिन बेस क्या है वहां? इकोनॉमी। तो इकोनॉमी की समझ होगी तो सब कुछ समझ आ जाएगा। तो बहुत डिटेल में मैं पढ़ाने जा रहा हूं, और हर एक डायमेंशन को, हर एक डायमेंशन को मैं, मैं बार बार कहता हूं कि क्वेश्चन करंट से आता है, लेकिन करंट क्या है, पास्ट का आउटकम है और कंसेप्ट का एप्लीकेशन है। ठीक है, तो जरा हम लोग शुरू करें। तो ग्रोथ रेट, तो आठ परसेंट का जो ग्रोथ रेट होगा तो ऑटोमेटिक तो नहीं होगा, इसके लिए गवर्नमेंट को खर्च करना पड़ेगा। तो अभी आगे पढ़ोगे, दो तरह का खर्च होता है, पूंजीगत व्यय और राजस्व व्यय। तो पूंजीगत व्यय खास करके जिसको आप पढ़ते हो बजट में कैपेक्स चर्चे में होता है, हिंदी का पेपर में कैपेक्स से लिखता है, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर, पूंजीगत व्यय। जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें, अगर हम यूपी में उत्पादन बढ़ाना चाहते हैं तो पहले क्या जरूरी है? इंफ्रास्ट्रक्चर। अब बिजली ही नहीं है यूपी में, इंडस्ट्री कहां से लेगा? सिंपल सा बात है। तो एक तो ये, तो इसको ध्यान रखते हुए अब गवर्नमेंट खर्चा तय करती है। गवर्नमेंट क्या करती है? खर्चा तय करती है, तो यानी एक्सपेंडिचर। अब मैं एक्चुअल फिगर ले रहा हूं, जो हमारा वर्तमान साल है दो हज़ार तेईस चौबीस है ना, तो दो हज़ार तेईस चौबीस का जो हमारा बजट है वो है पैंतालीस लाख करोड़ का।
पैंतालीस लाख नहीं, पैंतालीस करोड़ नहीं, पैंतालीस लाख करोड़। कम है ज्यादा है? बहुत ज्यादा है, ठीक है। थोड़ा बहुत भी आपके पास आ गया फिर बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ये बड़ा अमाउंट छोड़ दो, ठीक है, बड़ा अमाउंट छोटा अमाउंट करते हैं हम लोग। तो इतना जो है खर्च करना पड़ेगा, इसको हम लोग छोटा कर दें। तो मान के चलो भाई एग्जाम्पल, गवर्नमेंट को कितना खर्च करना है, पांच सौ। इसको हम कहते हैं बजटेड एक्सपेंडिचर। हमारा बजट कितने का है, तो एक्चुअल बजट तो पैंतालीस लाख करोड़ का है, लेकिन हम लोग कितने पे आ रहे हैं, पांच सौ, ठीक है, और छोटा कर दें, ठीक है। अब उसके बाद गवर्नमेंट जो है इसको तलाशती है अपने आय के स्रोत को कि आएगा तो कहां कहां से आएगा, आएगा तो कहां कहां से। तो गवर्नमेंट के भी बहुत सारे आय के स्रोत हैं। तो ब्रॉडली हम लोग पढ़ चुके हैं, दो पार्ट बांटते हैं, एक कौन सा, एक आपका टैक्स और दूसरा नॉन टैक्स। यानी टैक्स के अलावा जो बच गया वो किसमें आ गया, कर और गैर कर, ये ना। तो टैक्सेशन से गवर्नमेंट कितना मैनेज कर पा रही है, तीन सौ पचास, और नॉन टैक्स से सिर्फ पचास। अगर हम एक्चुअल बजट को लें, एक्चुअल बजट, तो एक्चुअल बजट हमारा जो है इस वित्त वर्ष का अभी हमने लिखा था कितना, पैंतालीस लाख, और टैक्सेशन से सिर्फ पूरा हो रहा है कितना, अंठावन परसेंट, अंठावन परसेंट, और नॉन टैक्स से सिर्फ कितना परसेंट, पांच परसेंट। यानी गवर्नमेंट की जो अपनी कमाई है वो खर्चे का सिर्फ कितना परसेंट है, तिरसठ परसेंट है। बहुत गैप है, बहुत गैप है। अब एक अगर मान लो फिगर आपके पास है और बाकी परसेंटेज में भी है तो ये निकाल लोगे ना, अरे इसका जो है अंठावन परसेंट कितना हो गया, टैक्स हो गया, और बाकी पांच परसेंट क्या हो गया, नॉन टैक्स हो गया। तो बहुत ज्यादा गैप है। हमारा टैक्स सिस्टम क्या इतना पर्याप्त है कि वो सरकार के लिए पर्याप्त मात्रा में इनकम जनरेट कर रहा है? नहीं। थोड़ा सा हम पीछे जाए, जब लॉकडाउन हुआ तो सबके ऊपर असर पड़ा, हमारा इनकम भी क्या हुआ, कम हो गया, और सरकारों की इनकम भी क्या हो गई, कम हो गए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि लॉकडाउन से पहले गवर्नमेंट कंफर्टेबल था। लॉकडाउन से पहले ये जो आंकड़ा था वो तिरसठ चौसठ परसेंट था, बीच में काफी कम हो गया, धीरे धीरे फिर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो तिरसठ चौसठ परसेंट भी ले लो तो यानी तकरीबन दो तिहाई, यानी सरकार का जो बजट है दो तिहाई सिर्फ किससे भरपाई हो रहा है, टैक्सेशन से। नॉन टैक्स में बहुत सारे हैं लेकिन वो एक तरह का नेग्लिजिबल है, नहीं के बराबर है। तो इसलिए यहीं से प्रॉब्लम शुरू होता है। हमने किसमें लिया है, साढ़े तीन सौ और पचास। तो गवर्नमेंट की जो अपनी कमाई है वो इतना पर्याप्त नहीं है कि गवर्नमेंट के सारे खर्चे को क्या करे, पूरा कर दे, और यहीं से प्रॉब्लम शुरू होता है। बजट का जो टारगेट है ग्रोथ का वो कितना है, आठ परसेंट। उसके लिए कितना पैसा खर्च करना होगा, पांच सौ रुपया। लेकिन सरकार की जो अपनी कमाई है वो सिर्फ कितनी है, सिर्फ चार सौ रुपया है। अब गवर्नमेंट के पास क्या क्या विकल्प है, क्या क्या विकल्प है, एक एक करके देखो और जवाब दो। पहला विकल्प है कि अगर मान लो इनकम पर्याप्त नहीं है तो खर्चे को ही कटौती कर दे। हम आप रहते जरूर करते, क्या गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है? क्यों नहीं कर सकती?
क्योंकि अगर खर्चे में कटौती होगी, इसका मतलब सरकार कहां कंप्रोमाइज करिए, ग्रोथ। और ग्रोथ में कंप्रोमाइज करने का मतलब आप हर एक जगह कंप्रोमाइज करें। ठीक है, तो गवर्नमेंट और हमें यही अंतर है। हम आप रहते तो सीधे क्या करते, अरे ये अभी नहीं, अगले महीने देखा जाएगा, खर्चे को कट कर देते। तो गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती है, गवर्नमेंट अपने खर्चे में कटौती नहीं करेगी। तो फिर गवर्नमेंट के पास दूसरा विकल्प है कि अपने इनकम को क्या करे, बढ़ाए। तो इनकम में गवर्नमेंट का मेन ऑप्शन क्या है, टैक्सेशन है। अब यहां पे सरकार के पास तीन विकल्प है, तीन विकल्प है। पहला, नए टैक्स लगाए, दूसरा, टैक्स रेट को बढ़ाए, या तीसरा, टैक्स रिफॉर्म के द्वारा टैक्स सिस्टम को ज्यादा उत्पादक बनाए। तीन ऑप्शन है बस। कौन सा बेहतर है? टैक्स रिफॉर्म, जो कभी नहीं हुआ। अब देखो, टैक्स रिफॉर्म जीएसटी पढ़ चुके हो ना, तो जीएसटी लागू हुआ 2017 में, यानी आजादी के 70 साल बाद, जबकि हमारी समस्या शुरू से ही है। तो पास्ट में किसी भी सरकार ने टैक्स रिफॉर्म का काम शुरू नहीं किया, बस दो ही काम किया, एक तो नए टैक्स लगाती रही और टैक्स रेट को बढ़ाती रही। जीएसटी में हमने पढ़ा था आपको कि जीएसटी का जो ग्लोबल एवरेज है टैक्स का, वो है 6 से 7% और भारत में 12 से 13% है। जीएसटी में जो 28% रेट है वो पूरे दुनिया में सबसे क्या है, ज्यादा है। नंबर 2 पे 27% है, अर्जेंटीना में है। ठीक है, तो अब वो दौर नहीं रहा कि गवर्नमेंट टैक्स लगाए, और ऑलरेडी भारत में टैक्स रेट क्या है, बहुत ज्यादा है। कितना ज्यादा है, जो मैंने तेल का एग्जांपल लिया था, पेट्रोल डीजल महंगा तो सब कुछ महंगा। एक लीटर के लिए कानपुर में अगर आप 100 रुपया देते हो, उसमें तकरीबन 60 से 62 रुपया टैक्स है, highest in the world. Bharat Nepal को भी तेल बेचता है और नेपाल में तेल भारत से सस्ता है, इसे समझ सकते हो। तो अब वो दोनों जो है, क्योंकि एक लेवल से ज्यादा अगर आप टैक्स रेट लगाते हैं ना, तो उसका सीधा असर पड़ता है इकोनॉमी पे। क्योंकि उससे क्या होता है, लोगों के पास खर्च करने के लिए पैसे क्या होंगे, कम हो जाएंगे ना। मान लो आप 1 लाख रुपए कमाते हो, तो पहले उसमें से 20,000 रुपये टैक्स देते थे, तो बच कितना गया खर्च करने के लिए, 80,000। अगर टैक्स रेट बढ़ जाए, अगर आप ज्यादा टैक्स पे करोगे, मान लो आप 30,000 पे करते हो, तो खर्च करने के लिए कितना बचेगा, 70,000। तो आपके जो खर्च करने की क्षमता वो क्या होगी, कम हो जाएगी। इससे जो देश की मांग है या डिमांड है उस पर असर पड़ेगा, क्या होगा, कम हो जाएगा। और डिमांड का घटना इकोनॉमी इससे बुरा कुछ भी नहीं है। वही तो हमारे पास है कि पूरी दुनिया भारत को एक बहुत बड़ा मार्केट मानता है, बाजार मानता है। क्यों? इस मार्केट में क्या है? तो ये दोनों ऑप्शन अब खत्म है, ऑप्शन अब खत्म है। दिक्कत क्या है कि भारत का जो बजट का साइज है वो निरंतर क्या हो रहा है, बता जा रहा है। थोड़ा सा विश्लेषण, एनालिसिस जो सबसे मेन है, ये 2023-24 का मैंने बजट बताया, जिसका बजट का साइज कितना है, दो हज़ार तेईस चौबीस, ये एक्चुअल फिगर है, ये ऐसे मैं अनुमान से नहीं दे रहा हूं, पैंतालीस लाख करोड़ का। थोड़ा और पीछे जाएं, दो हज़ार बाईस तेईस, उसके बाद दो हज़ार इक्कीस बाईस और ये दो हज़ार बीस और इक्कीस। इस साल हमारा बजट था वो था ठीक है इतना three point four two lakh crore. इस साल हमारा बजट बढ़ के हो गया चौंतीस दशमलव आठ तीन लाख करोड़। उसके बाद अगले साल का बजट था उनतालीस दशमलव चार पांच लाख करोड़। ये पिछले चार साल का बजट। इसको देखने से क्या प्रतीत होता है कि बजट का साइज हमेशा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। और अगर मैथमेटिकली निकालोगे तो वो दस से पंद्रह परसेंट के बीच में ग्रो कर रहा है। इस हिसाब से अगले दस साल के बाद भारत का जो बजट है वो क्या का सौ लाख करोड़ को क्या हो जाएगा। सिर्फ दो ही देश है जिसका बजट का साइज भारत से बड़ा है, एक चाइना, दूसरा अमेरिका। ठीक है, अब यहां पे मेन जो मार्के वाली बात है, लॉकडाउन किस दिन लगा था? जो छब्बीस मार्च, बाईस मार्च को तो शायद जनता कर्फ्यू था, ऐसा कुछ, मतलब मार्च में लगा था। और बजट कब आ जाता है? एक फरवरी। तो वो जो आया था एक फरवरी को बजट आया था, वो दो हज़ार इक्कीस बाईस का था, इक्कीस दो हज़ार बीस था ना, हाँ बीस इक्कीस का था, बीस इक्कीस का। अरे कब लगा था? एक बीस तो के इक्कीस बाईस ना, बीस में लगा था, इक्कीस में लगा था लॉकडाउन, बीस में लगा था। तो बीस में जो है, तो बीस इक्कीस का बजट जो है ये एक फरवरी को आ गया था ना, ये एक फरवरी दो हज़ार बीस को आ गया था ये वाला बजट। ठीक है, ये तो घोषणा होगी। उसके अगले दो साल तक सबके ऊपर बुरा फर्क पड़ा, हम भी प्रभावित हुए और सरकार भी। सरकारों की कमाई भी क्या हो गई, कम हो गई, काफी कम हो गया, चाहे केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार। मैंने उदाहरण आपको दिया था, दिल्ली सरकार की बात करें, अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में पूरे महीने में दिल्ली सरकार की जो टैक्स से कमाई थी वो थी करीब साढ़े तीन हजार करोड़ रुपया, पैंतीस सौ करोड़ रुपया। और एक साल बाद जो लॉकडाउन के बाद का पहला महीना था अप्रैल दो हज़ार बीस में, वो घट के हो गया तीन सौ करोड़ रुपया, यानी पैंतीस सौ करोड़ से तीन सौ करोड़। तो सिर्फ राज्य नहीं बल्कि केंद्र सरकार भी सफर किया। लेकिन उसके बाद भी देखोगे क्या अगले साल भारत सरकार ने बजट का साइज क्या घटाया? नहीं, बजट का साइज क्या हुआ, बढ़ता जा रहा है। क्योंकि यही अंतर हम में और सरकार में, क्योंकि गवर्नमेंट लीडर होता है, गवर्नमेंट को फ्रंट से लीड करना है। अगर सरकार भी हमारे आपके तरह बिहेव करे कि पैसा नहीं है इसलिए हम खर्च कम करेंगे, तो उसका असर किस पे पड़ेगा?
पूरे इकोनॉमी पड़ेगा। हम आप भी क्या होंगे? प्रभावित होंगे। तो सरकार के राजस्व में काफी गिरावट हुई, उसके बाद भी सरकार ने बजट का साइज क्या किया? बढ़ाया। तो जरा दोनों देखो, सरकार का इनकम कम हो गया और सरकार ने बजट का साइज क्या किया? बढ़ा दिया। तो यानी इनकम और जो व्यय है दोनों के बीच का गैप क्या हुआ? बढ़ गया। तो निश्चित रूप से सरकार की जो निर्भरता है अन्य स्रोतों पे क्या होगी? बढ़ जाएगी। तो होना ही होना है कि आप अपना खर्चा बढ़ा रहे हैं और आपकी कमाई खुद की खुद क्या हो गई? कम हो गई। तो जो गैप है दोनों के बीच का निश्चित रूप से क्या होगा? बढ़ेगा, जिसको बाद में पढ़ोगे राजकोषीय घाटा, सरकार का क्या होगा? बढ़ेगा, बढ़ेगा। तो ये चीजें गवर्नमेंट के केस में जो है बहुत मैटर करता है। चाहे विषम परिस्थिति क्यों ना हो, गवर्नमेंट का जो बिहेवियर है वो चेंज नहीं होगा। गवर्नमेंट को फ्रंट से लीड करना है, क्योंकि गवर्नमेंट अगर अपने खर्चे में कटौती करेगी उसका सीधा असर किस पे पड़ेगा? पूरे इकोनॉमी पे, हमारे आपके ऊपर फर्क पड़ेगा। तो जरा वही चीज देखें, यहाँ पे आ जाए। तो अब जो है गवर्नमेंट के पास ये दोनों विकल्प नहीं है कि नए टैक्स लगाए और पुराने टैक्स रेट को बढ़ाए, क्योंकि एक लेवल से ज्यादा अगर आप टैक्स रेट बढ़ाते हैं तो आम आदमी प्रभावित होता है। और आम की जब बात करें तो खास करके जो गरीब लोग हैं, ठीक है, मिडिल क्लास इनकम ग्रुप के लोग हैं, ठीक है, उसके बाद स्थिति खराब होगी। और ये पता ही आपको डेमोक्रेसी है, लोग भारत के बड़े सेंसिटिव हैं। नहीं, एक ऐसा देश जहाँ पे प्याज पे सरकार गिर जाती है, टैक्स तो एक बहुत बड़ी चीज है। तो आखिर जो है तो टैक्स रिफॉर्म का काम शुरू हुआ, ठीक है, जीएसटी डायरेक्ट टैक्स अभी नहीं शुरू हुआ है। तो जीएसटी का जो मंथली कलेक्शन है वो डेढ़ लाख करोड़ क्रॉस कर चुका है, डेढ़ लाख करोड़। तो अगर मान लो अब डायरेक्ट टैक्स कब होगा पता नहीं, तो डेढ़ लाख करोड़ जो है एक महीने का अगर है तो पूरे साल का कितना हो गया? अरे एक साल का, देखिए एक महीने का डेढ़ लाख करोड़ है तो पूरे साल का अठारह लाख करोड़ है, अठारह हो गया, उसको बीस लाख करोड़ कर दो। मान लो कल को डीटीसी भी आता है, direct tax code, direct tax reform होता है, और उससे भी बीस लाख करोड़ आ गया, कितना हो गया? चालीस, वो भी फ्यूचर में होगा। उस चालीस में से चालीस लाख करोड़ में से या दस लाख करोड़ और मान लो नॉन टैक्स, कितना हो गया? पचास लाख करोड़। उसमें से तो है इकतालीस परसेंट तो राज को जाएगा, याद है भूल गए, राज को चला गया। तो पचास लाख करोड़ में से अगर चालीस लाख चालीस परसेंट निकाल दो तो कितना हो गया? बीस लाख करोड़ मान लो। तो फिर भी कितना बचा? ठीक है, तीस लाख करोड़ रुपया। ये भी कब होगा मुझे पता नहीं। और अभी का ही बजट कितना है? पैंतालीस लाख करोड़। तो जब तक भारत सरकार के पास नेट तीस लाख करोड़ होगा तब तक ये खर्चा बढ़ के कितना हो जाएगा? और बढ़ेगा ना। यानी ये जो घाटे की समस्या है वो अभी चलती रहेगी। ऐसे बहुत से लोग मानते हैं कि घाटे का बजट जो है ना वो बेहतर माना गया, किससे? सरप्लस। क्योंकि मैंने कई बार कहा था, याद है मैंने दो कहानी सुना था कि डेफिसिट यानी कमी जो है ना वो बेकार है, लेकिन सबसे खराब क्या माना जाता है? सरप्लस। सरप्लस जो है किस देश में है? जो विकसित देश में है, है छोटे लेकिन प्रोडक्शन बहुत ज्यादा है। अब जापान का जो है जीडीपी भारत से ज्यादा है, जबकि जापान की जनसंख्या ग्यारह करोड़ है, सोच सकते हो, यानी भारत के पॉपुलेशन से दस परसेंट भी नहीं है, लेकिन उनका टोटल प्रोडक्शन भारत से ज्यादा है। तो इसलिए इस तरह की इकॉनमी जो है बहुत ही रिस्की माना जाता है। ये अपने देश में तो बाजार है ही नहीं, है ही नहीं, तो दूसरे देशों पे इनकी निर्भरता क्या होती है, बढ़ जाती है। अगर दूसरे देश में, शायद आपको मैं आगे पढ़ाऊंगा कि जापान इलेक्ट्रॉनिक गुड्स के लिए क्या है, फेमस है, और जापान में जितना भी इलेक्ट्रॉनिक गुड्स बनता है उसका चालीस परसेंट जो मार्केट है अमेरिका में, अमेरिका में। आगे पढ़ोगे कि जितना भी हार्ड करेंसी है उसमें सबसे कमजोर येन है, पता है आपको? जैसे एक डॉलर कितने का, तेरासी रुपए का है, लेकिन हमारा साठ पैसा एक येन के बराबर है, सोच सकते हो, हमारा साठ पैसा एक येन के बराबर है, तो एक डॉलर कितने येन के बराबर होगा? बहुत ज्यादा। इसलिए क्या होता है कि जापान का जो प्रोडक्ट है वो अमेरिका में बहुत ही सस्ता है। अब सौ डॉलर में आराम से सोनी टीवी जो है मिल जाता है, कहां? अमेरिका में। और अगर खराब हुआ तो रिपेयरिंग कॉस्ट जो है अस्सी से पचासी डॉलर। क्या करोगे फिर? नया ले लोगे? क्यों रिपेयरिंग क्यों नहीं करवाओगे? थोड़ा मिला के नया ले लोगे। तो जब मैं आपके तरह था, समझ नहीं था ना, तो मुझे ऐसा लगता था कि लगता है अमेरिका में जो है रिपेयरिंग करने वाला मिस्त्री सब नहीं है, और इंडिया में जहां भी देखता था रिपेयरिंग होता है, रिपेयरिंग होता है, क्या लिखता है, तसल्ली बक कुछ लिखता है ना सर, यहाँ रिपेयरिंग होता था, तो वो सब चीजें नहीं है। अब जापान में मान लो अमेरिका में मंदी आ गई, क्या होगा जापान का? अमेरिका में मंदी आ गई तो जापान का क्या होगा? चालीस परसेंट समझते हो, जो अमेरिकन मार्केट के लिए वो बना के रखा था वो अब कहां रह जाएगा? जापान में। तो जापान में क्या होगा फिर? सरप्लस हो जाएगा, सारे इंडस्ट्री क्या हो जाएंगे? बंद हो जाएंगे, वहां मंदी आ जाएगा। वही हाल यूरोपियन यूनियन का होगा, और सबसे बुरा हाल चाइना का होगा। आप कहोगे चाइना बड़ा देश है, नहीं, चाइना में पॉपुलेशन ग्रोथ रेट जो है ना वो बहुत कम है, पता है आपको? और चाइना में भीतर क्या हो रहा है और बाहर जो दिखता है दोनों बहुत अंतर है। चाइना जितना ऊपर जा सकता था जा चुका है, अब वो नीचे ही आएगा। और चाइना ने खुद अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार ली, कारण उसकी अपनी जो जनसंख्या की पॉलिसी थी। जरा मैं क्वेश्चन कुछ पूछ रहा हूं, दो हज़ार दस तक चाइना की पॉलिसी थी स्ट्रिक्टली वन चाइल्ड, एक बच्चे की पॉलिसी। तो देखो फादर और मदर तो दोनों दो अलग फैमिली से आए, और न्यू जनरेशन में एक बच्चा क्या हो रहा है, रिप्लेस कर रहा है, तो रेशियो क्या हो गया, टू इज टू वन। इसको हम कहते हैं पॉपुलेशन में रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन, प्रतिस्थापन की दर। अगर प्रतिस्थापन की दर जो है जनसंख्या की दो और एक का है तो फ्यूचर में पॉपुलेशन पे क्या असर पड़ेगा, कम हो जाएगा। अगर दो बच्चे की पॉलिसी है तब पॉपुलेशन पे क्या असर पड़ेगा, बराबर रहेगा। यही आप मात खा रहे हैं, इसलिए क्वेश्चन आपके पीछे से पूछ दिया। अगर आप कहते हैं जनसंख्या बराबर रहेगा ना, तो आप ये मान के चल रहे हैं कि मॉर्टेलिटी रेट जीरो है। मॉर्टेलिटी रेट का क्या होता है इसका मतलब, मृत्यु दर जीरो है तभी होगा ना, जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। इसलिए दो दशमलव एक लिया गया है, two is to two point one. ये पॉइंट वन किसके लिए लिया गया है, मृत्यु दर के लिए। तो अगर किसी देश में प्रतिस्थापन की दर जो है टू पॉइंट वन है, इसका मतलब जनसंख्या उसका क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। इसलिए पीसीएस में क्वेश्चन आ गया प्री में, ये चारों ऑप्शन थे दो, दो दशमलव एक, दो दशमलव दो और शायद एक दशमलव नौ। तो सबने क्या किया, दो पे टिक मारा, सबका क्वेश्चन क्या हो गया, गलत हो गया। I hope समझ में आ रहा है ना, क्योंकि मृत्यु दर जीरो परसेंट हो ऐसा संभव नहीं है। अगर दो से ज्यादा बच्चे की पॉलिसी हो तो, तो स्वाभाविक है पॉपुलेशन बढ़ेगा। अब चाइना का जो देखो अंतर क्या है, पहले हम भारत की बात करें, पहले मैं थोड़ा देर ऐसे ही आपको कंफर्टेबल कर रहा हूं क्योंकि करंट आपको समझ में आ गया तब। अब जैसे दो तरह का पूरे हमने शुरू किया था इकोनॉमिक्स, तो हमने एक ही लाइन कहा था कि पूरे इकोनॉमिक्स में एक ही चीज है जिसके आसपास सब कुछ घूमता है, और वो क्या है, प्रोडक्शन। प्रोडक्शन है। तो भारत में भी अगर पूरा भारत घूमोगे तो अट्ठाईस राज्य है ना, तो पूरा दुनिया आपको नजर आ जाएगा। अब कुछ स्टेट हमारे जो है रिच हैं, डेवलप्ड हैं, छह सात आठ हैं, तो वो क्यों डेवलप्ड हैं, उनको कहा जाता है प्रोडक्शन स्टेट। वहां पे क्या हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है। और बाकी जो स्टेट है वो है कंजम्पशन स्टेट, जहां पे सिर्फ क्या होता है, कंजम्पशन होता है। अब भारत में भी जो कंजम्पशन स्टेट है उसमें थोड़ा अंतर है। हम चले जाएं उस तरफ कोस्टल एरिया में, केरला बहुत खूबसूरत है, और केरला के एक तरफ तमिलनाडु जहां पे मैन्युफैक्चरिंग होता है बहुत ज्यादा, और एक तरफ कर्नाटका, वहां भी क्या होता है, बहुत ज्यादा प्रोडक्शन। लेकिन केरला पूरी तरह से जो है वो क्या है, कंजम्पशन स्टेट है। और केरल सरकार चाहती नहीं है कि वहां पे प्रोडक्शन हो। कभी मौका मिले तो जाना, मैं लास्ट मंथ वहीं था, तो वहां पे देखोगे वो क्या बोलते हैं, टू लेन, अरे एक जाने वाला एक प्रॉपर रोड तक नहीं है। वहां पे अगर आप किसी का मर्डर कर दोगे तो हो सकता है बच जाओ, लेकिन पेड़ काट दोगे फिर नहीं बचोगे।
क्योंकि टू को फोर लेन करने का मतलब लाखों पेड़ क्या होंगे, काटने पड़ेंगे। इतना खूबसूरत है पर्यावरण के दृष्टिकोण से, ठीक है। अब केरला का एडवांटेज क्या है कि केरला के जो लोग हैं पढ़े लिखे हैं, लिटरेसी रेट हंड्रेड परसेंट है, तो जो लोग व्हाइट कॉलर वर्कर है, टेक्निकल लोग हैं, वो सारे यूरोप में जाके अपना कमा रहे हैं IT sector में। और जो लेबर क्लास का आदमी है वो कहाँ चला गया? गल्फ में चला गया। नहीं समझ आ रहा है, गल्फ मतलब खाड़ी का देश है, वहां पे मजदूरी करें, अरे थोड़ा ही कमा रहे हैं, लेकिन चूंकि वो जो भेजते हैं तो एक रियाल तेईस रुपए का है, तो इंडिया आते आते तो वहां हर एक घर से कम से कम एक से दो लोग क्या हैं, बाहर हैं, तो भेजते कम है लेकिन रुपये में कन्वर्ट होते हैं तो क्या हो जाता है, बहुत ज्यादा हो जाता है। तो इसलिए वहां के लोगों का जो जीवन का रहन सहन का स्तर है बहुत ही बेहतर है। तो उनको जरूरत ही नहीं है कि केरला में प्रोडक्शन हो। वो कहते हैं कि ऐसा है, देखिए ये दोनों हमारे पड़ोसी क्या करें, बनाए, हम लोग खर्च करेंगे। और मैंने देखा, मैं केरला में दो तीन जगह पढ़ाता हूं, तो उधर पलक्कड़ पालघाट, तो वहां से सारे लोग शॉपिंग करने कोयम्बटूर जा रहे हैं। इधर आपका कासरगोड है तो वहां से लोग जो है जा रहे हैं कहां पे, मैंगलोर, कर्नाटक में। तो केरला का एडवांटेज है, लेकिन ये इकोनॉमी बहुत रिस्की है। आप पूरी तरह किस पे डिपेंड कर रहे हैं, दूसरे देश पे। अब कल को गल्फ में प्रॉब्लम भी है, कल को गल्फ में प्रॉब्लम शुरू हो जाए फिर वापस आएंगे, ये चीज है। अब यही हम आ जाएं कंजम्पशन स्टेट यूपी बिहार की बात करें, इन लोगों को ये एडवांटेज नहीं है। केरला, केरल के लोग तो इंडिया बाहर चले गए, यूपी बिहार का आदमी कहां जाएगा, दिल्ली नहीं तो गुजरात, कमाई भी रुपया में ही है। नहीं, केरला मुझे एक चीज बड़ा अच्छा लगा कि वहां पे लेबर ही नहीं है। तो जिनको भी जानकारी है, इधर से जो लेबर गए हैं उनका पर डे का जो दिहाड़ी जिसको बोलते हैं वो पंद्रह सोलह सत्रह सौ रुपये पर डे का। यहां कितना मिलता होगा, तीन सौ चार सौ पांच सौ। वहां पंद्रह सौ से कम नहीं है, कारण वहां लेबर ही नहीं है और लोगों के पास क्या है, ऐसा है। तो कंजम्पशन स्टेट ये भी है, कंजम्पशन वो भी है, लेकिन दोनों की इकोनॉमी क्या है, बहुत ही अंतर है। तो ये सब चीजें जब आप समझोगे तो अब जाके यूपी में इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद हो रहा है और यूपी में कुछ डेवलपमेंट हो रहे हैं, एग्रो स्टार्टअप का काम शुरू हो रहा है। तो क्या यूपी में क्षमता है? मैंने लिस्ट याद है ना वहां पे, तो लिस्ट कभी भी कंप्लीट नहीं होगा। अभी जो है टेक्सटाइल पार्क की बात हो रही है, पता ही नहीं अब टेक्सटाइल पार्क जो कॉटन, ठीक है। अब जैसे हमारा जो पड़ोसी है बांग्लादेश, तो एशियन टाइगर बन गया। क्यों? क्योंकि सारा टेक्सटाइल जो है वो सारा कहां पे है, बांग्लादेश में। जितने भी ब्रांडेड कपड़े आप सब खरीदते हो ना, वो सब बांग्लादेश में बनता है, क्लस्टर में वहीं से बनता है। पचास रुपया कपड़े का लागत, बीस रुपया लेबर कॉस्ट, आपका शर्ट बन के क्या हो गया, तैयार हो गया। और जब उसको बढ़िया से पैकिंग करके बेनेटन का लगा के जब आप कानपुर के मॉल से साढ़े तीन हजार में खरीदते हो तो पहन के आपको लगता है अरे आज बड़ा स्मार्ट लग रहा हूँ, वैसे भी लगते हो, ठीक है।
तो ये चीजें हैं। जबकि सबसे मेन चीज है कि बांग्लादेश को सारा कॉटन जो है हम ही भेजते हैं, हम भेजते हैं किसको? बांग्लादेश को, और वो बन गया राजा। तो अब भारत सरकार इंडिया में जो है ये कॉटन इंडस्ट्री, उसको तो टेक्सटाइल, ठीक है, टेक्सटाइल पार्क लगा रही है, जहां पे बड़े लेवल पे क्या होगा, ठीक है। तो सात स्टेट को सिलेक्ट किया गया है, जिसमें एक यूपी भी है, यूपी भी है। तो अब लगता है कि यूपी का दिन आएगा, बिल्कुल आएगा, तो समय तो घूमता ही है। यूपी ने पहले भी इंडिया को रूल किया है और आगे भी करेगा, लेकिन पहले सिर्फ इकॉनमी की बात हम करें, ना कि पॉलिटिकल ग्राउंड पे। तो ये सब चीजें हैं, I hope सब लोग कंफर्टेबल हो रहे हो। तो किसी भी चीज के लिए सबसे अहम चीज क्या है? गवर्नमेंट का रोल है, गवर्नमेंट का रोल है। अब ठीक है, तो आगे हम लोग कभी पढ़ेंगे कि एक हमारे स्कूल है इकोनॉमिक्स का, क्लासिकल इकोनॉमिक्स, दूसरा क्या है, क्लास में पढ़ा है क्लासिकल इकोनॉमिक्स नहीं ना, अभी आगे पढ़ोगे। दूसरा आपका जो है केन्सियन इकोनॉमिक्स है, वो कहता है कि सरकार का जो खर्चा होता है ना, वो हमारे आपके खर्चे से ज्यादा पावरफुल होता है। अगर सौ रुपया हम खर्च करते हैं और वही सौ रुपया सरकार खर्च करती है, तो खर्च तो बराबर है ना, लेकिन अर्थव्यवस्था पे आर्थिक जो क्रियाएं हैं, उत्पादन, आय और व्यय, तो ज्यादा जो असर है ना वो किसका होगा? सरकार खर्चे का। आपको कि सर ऐसा कैसे पॉसिबल है कि खर्चा तो खर्चा है, सौ रुपया आप खर्च करें, सौ रुपया हम खर्च करें, सौ रुपया सरकार खर्च करे, लेकिन गवर्नमेंट का जो खर्चा है ना, उसका जो इंपैक्ट है इकोनॉमी पे हमारे आपके खर्चे से कई गुना ज्यादा होगा, जिसको हम कहते हैं गुणक, मल्टीप्लायर नाम सुना होगा। ऐसा क्यों? बहुत सिंपल एग्जाम्पल है, जब तक एग्जाम्पल से नहीं समझोगे। अब मान लो देखिए, हम और आप जो खर्च करते हैं तो उसका जो बेनिफिट है कुछ ही लोगों तक सीमित होता है, लेकिन गवर्नमेंट जो खर्च करती है उसका बेनिफिट पूरे सोसाइटी एज होल। एक एग्जाम्पल मैं समझा रहा हूं। आपने कानपुर में इसी साल क्या किया, एक घर बनवाया एक करोड़ की लागत पे। घर का लागत कितना आया? एक करोड़। इसका मतलब क्या हुआ कि घर बनवाने के दौरान आपने एक करोड़ रुपए का पेमेंट किया, यही हुआ ना। किसको पेमेंट किया? लेबर को पे किया, जिसने ईटा सप्लाई किया उसको किया। तो जिसको भी आपने पे किया उसके लिए इनकम है। तो आपने जो एक करोड़ रुपया का भुगतान किया उसका फायदा कितने लोग तक पहुंचा? जो लोग भी आपके घर बनाने की प्रक्रिया में शामिल थे, और हो सकता है कुछ हद तक उनसे जो जुड़े हुए लोग हों। ठीक है, अब हम लोग बात करें एक अर्थ, मान लो गंगा नदी कानपुर को दो भागों में बांटती है, ऐसे बांटती है, तो इस साइड और उस साइड दोनों एक दूसरे से कट ऑफ है, मान के चलो, यानी इस साइड और उस साइड कोई कनेक्टिविटी नहीं है और बीच में नदी है, ना इधर के लोग उधर जा सकते हैं, ना उधर के लोग इधर आ सकते हैं। तो दोनों क्षेत्र में जो इकोनॉमिक कंडीशन होगा वो सेम होगा कि डिफरेंट होगा? डिफरेंट होगा। मान के चलो इस साइड लेबर सरप्लस में और उस साइड लेबर की कमी है, तो वेज रेट या मजदूरी की दर एक रहेगी, अलग होगी, अलग होगी। इधर क्या होगा?
इधर कम होगा क्योंकि सरप्लस में है, उधर क्या होगा, ज्यादा होगा। तो आर्थिक जो असमानता तो आपको दोनों जगह नजर आएगा। अब गवर्नमेंट ने क्या किया कि एक करोड़ रुपया के लागत पे एक गंगा के ऊपर एक पुल बना दिया, यानी पुल बनाने का लागत एक करोड़, यानी पुल बनाने के दौरान गवर्नमेंट ने भी एक करोड़ रुपए का भुगतान किया, यानी एक करोड़ रुपए का गवर्नमेंट ने भी क्या किया, डिमांड किया ना, ठीक है। अब इसके कारण जैसे हमने आपने एक करोड़ का डिमांड किया, यहां पे गवर्नमेंट भी क्या करी है, एक करोड़ का डिमांड करी है, लेकिन गवर्नमेंट ने जो एक करोड़ रुपए का डिमांड किया, पुल जो बनाया, उससे किस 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 लोगों पे फर्क पड़ेगा? पूरे दोनों क्षेत्र पे, सबसे पूरे एरिया पे। सबसे पहला ठीक है कि जो मजदूरी की दर है उस पर क्या असर पड़ेगा, सोच के बताओ। पुल जब नहीं बना था, इस साइड में लेबर सरप्लस में था तो मजदूरी दर काफी कम थी, उस साइड लेबर कम था तो मजदूरी की दर बहुत ज्यादा थी। इस पे क्या असर पड़ेगा? बराबर हो जाएगा। ठीक है, कैसे बराबर होगा आप समझ में आ रहा है? इसका मतलब आपका दिमाग भी चलना शुरू हो गया, क्योंकि इधर के लोग क्या करेंगे फिर उधर जाएंगे, तो इधर से जो सरप्लस कम होगा तो मजदूरी की दर क्या होगी, बढ़नी शुरू हो जाएगी, और वहां पे सर ये डेफिशिएंसी कम होगी तो मजदूरी दर क्या होगी, कब तक चलेगा, ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएगा। इधर के लोग उधर जाके काम करेंगे, उधर के लोग इधर आके, यानी इसका जो असर है ना वो पूरे क्षेत्र पे पड़ता है। इसलिए गवर्नमेंट का रोल बहुत ही अहम होता है, इसलिए बजट को बहुत ही पावरफुल टूल माना जाता है। आपको समझ में आ रहा है लिंक? कई गुना ज्यादा। चलो मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं, चलो हमारे और गवर्नमेंट के बीच में सरकार का खर्चा जो है वो ज्यादा पावरफुल होगा, लेकिन दो सरकार, एक अमेरिकन सरकार मान लो सौ डॉलर खर्च करती है और भारत सरकार भी सौ डॉलर खर्च करती है, तो ज्यादा प्रभाव किसका होगा, अमेरिकन सरकार का या हमारा? सोच के बताओ। अरे दो सरकार के बीच में एक विकसित राज्य देश है और एक विकासशील है, तो दोनों सरकारें सौ सौ डॉलर खर्च करी हैं, तो दोनों गवर्नमेंट है, तो दोनों केस में जो अर्थव्यवस्था पे जो असर पड़ेगा वो ज्यादा किस गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर? आपने कहा इंडिया, इधर से इंडिया। छोटा एग्जाम्पल लेके देखो ना, अमेरिका का इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से मौजूद है, वहां की सरकार जो है खर्च कर रही है पुल के मेंटेनेंस पे, और हमारे देश में पुल का निर्माण ही हो रहा है, तो असर ज्यादा किस पे पड़ेगा, कहां पड़ेगा? हमारा होगा। इसलिए जो सरकार का रोल है बहुत ही अहम है, और इसलिए बजट जो है देश को एक क्या देता है, दिशा देता है। तो हम लोग बात कर रहे थे ब्रीफली चाइना की, तो चाइना जो है ना इंडिया के साथ क्या है कि इंडिया में कितना भी प्रोडक्शन क्यों ना हो, घरेलू जो बाजार है वो पर्याप्त है उसको खपत करने के लिए।
और अब हम सरप्लस को क्या करें, निर्यात भी करें। लेकिन चाइना में ऐसा नहीं है। चाइना का जो घरेलू बाजार है, यानी डोमेस्टिक फ्रंट पे चाइना बहुत ही वीक है अपने कारण, क्योंकि सरप्लस जो है उस चाइना का जो मार्केट है सरप्लस को एब्जॉर्ब करने के लिए रेडी है, रेडी नहीं है। अब चाइना की अपनी ओन पॉलिसी, तब चाइना ने 2013 में जनसंख्या नीति में बदलाव किया। चाइना ने क्या कहा कि ठीक है, अगर फादर और मदर दोनों अगर अपने परिवार में अकेले हैं, कंडीशन क्या लगा दिया, फादर एंड मदर बोथ, दोनों अगर अपने परिवार में क्या हैं, अकेले हैं, तब वो परिवार दो बच्चे बजा सकता है। थोड़ा छूट मिला लेकिन सबको नहीं मिला। फिर 2016 में चाइना ने थोड़ा और बदलाव किया कि उसने कहा कि फादर या मदर, पहले क्या था दोनों, इसमें कहा कि फादर या मदर कोई दोनों में से एक अकेला है तो then वो फैमिली किस पे जा सकती है, दो बच्चे पे। थोड़ा लिबरल हुआ। और 2019 में कि इसने सबको क्या किया, यूनिवर्सल कर दिया कि हर एक फैमिली जो है दो बच्चे पे जा सकती है। और अब जो है चाइना लोगों को इंसेंटिव दे रही है कि परिवार का साइज जितना ही बढ़ाए अर्थव्यवस्था के लिए उतना ही बेहतर है। चाइना को अब जाके समझ में आया है जो हमारे समझ में हजारों साल पहले आ गया था, क्योंकि बहुत जरूरी है मार्केट में क्या रहे, डिमांड है। आज क्यों पूरा दुनिया भारत पे निर्भर हो रहा है? पूरी दुनिया को अपना फ्यूचर कहां नजर आ रहा है? इंडिया में। इंडिया है तो वर्ल्ड है, इंडिया खत्म तो पूरी दुनिया खत्म। गल्फ को खाना कौन खिला रहा है? इंडिया खिला रहा है। तेल खत्म तो खेल खत्म, पता है आपको। तो गल्फ क्या करेगा फिर? अरे कतर की बात करो ना, आजकल कतर का नाम होता रहा है, छोटा सा देश है, 27 लाख जनसंख्या है, 27 लाख। उन्नीस सौ सैंतालीस जब हम आजाद हुए थे तो कतर के लोग भेड़ बकरी चलाते थे, उनको ऊपर वाला ने ऐसा चीज दे दिया कि तो तेल गैस दुनिया का सबसे अमीर देश में से एक है, जिसमें कतर को चला कौन रहा है तो भारत के लोग, साढ़े सात लाख तो भारतीय वहां हैं। क्योंकि गल्फ में क्या है ना, किंगडम है, राजाशाही है, पता है आपको। इन्होंने कभी भी पैसा के रहते हुए भी कभी भी एजुकेशन पे काम नहीं किया। ये चाहते तो बहुत कुछ कर सकते थे, दुनिया के बड़े बड़े यूनिवर्सिटी को पैसा सब कुछ हो जाएगा। इंडियंस जा करके अमेरिका में IT sector को कहां से कहां पहुंचा दिया, इजरायली जाके कहां से कहां पहुंचा दिया, तो ये लोग वहां भी जा सकते थे ना। लेकिन दिक्कत यह है कि लोग जब पढ़ लिख लेंगे फिर क्वेश्चन पूछेंगे, दिक्कत यह है। तो अब वही सारे तो पूरा जो है करंट देखोगे सब कुछ बदल रहा है, सब कुछ चेंज होगा। और इसके लिए जरूरी है कि आपका जो ओरिजिनल कंसेप्ट हो। चाइना में भी फिर चाइना की स्थिति इतनी खराब है कि चाइना के लोग, वहां तो पता है आपको ऑटोक्रेसी है, कोई धर्म नहीं है, और चाइना को अपने लोगों को जान से मारने में भी कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या नाम था उसका, माओ से तुंग, ग्रेटली फॉरवर्ड में कई करोड़ चाइनीज को उसने मरवा दिया, कई अपने देश के लोगों को मार दिया जान से।
तो तो उस पर कोई भरोसा नहीं करता। अब चाइना में लोग इतने परेशान हैं अपने सरकार से कि बहुत सी फैमिली ने डिसाइड किया है कि नो चाइल्ड पॉलिसी, ऐसे देश में बच्चे को लाना जो है बेहतर है कि ना आए। तो ये, तो ये हाल है चाइना का। तो गल्फ की वही बात कर रहा था मैं, तो गल्फ कहाँ जाएगा फिर, कैसे सर्वाइव करेगा? एक ही ऑप्शन है टूरिज्म, जैसे कहाँ हुआ, दुबई में हुआ ना, अब उसी ढर्रे पे बाकी दे जा रहा है, तो टूरिस्ट जाएगा कहाँ से? अरे जाएगा कहाँ से? पूरा यूरोप जाएगा, अकेले यूपी वाले उससे ज्यादा है। टूरिस्ट के लिए इंडिया पे डिपेंडेंस है, सारा कंस्ट्रक्शन का काम होगा, टेक्नोलॉजी कौन देगा? इंजीनियर्स कहाँ से जाएंगे? इंडिया से जाएंगे। पर एनम पंद्रह लाख इंजीनियर इंडिया प्रोड्यूस कर रहे हैं, डॉक्टर्स कहाँ से जाएंगे? इंडिया से। तो हर एक सेंस में पूरी दुनिया की निर्भरता किस पे आ रही है? इंडिया पे आ रही है। और अब सिर्फ गल्फ नहीं है, विकसित देश भी भारत पे निर्भर हो रहे हैं। शायद आपको मैंने एग्जाम्पल दिया था एयर इंडिया का, एयर इंडिया का, इंडिगो का नहीं दिया था। देखो यूरोप में मंदी है, अमेरिका में मंदी का खतरा है। तो दो कंपनियां बनाती है एयरक्राफ्ट, एक है एयरबस और दूसरा कौन सा? बोइंग। बोइंग बनता कहाँ? अमेरिका में। एयरबस कहाँ बनता है? फ्रांस में। यही तो फ्रांस में बनता है, लेकिन यूरोप के जो बाकी देश है ना, तो कोई ये पार्ट देता है, कोई मतलब पूरा यूरोप मान के। अब वहां पे लोगों के पास रोजगार नहीं है, तो एयर इंडिया ने चार सौ सत्तर एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया। चार सौ सत्तर समझ तो एक विमान का लागत होता है ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, पांच सौ करोड़ तक होता है। तो एक ही बार में एयर इंडिया ने चार सौ सत्तर जो है एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया। कम है, बड़ा है, बहुत ज्यादा। तो कुछ दिया बोइंग को अमेरिका को, कुछ दिया फ्रांस का जो एयरबस है। तो ऑर्डर के अगले दिन जो है दोनों के जो राष्ट्राध्यक्ष है ना, पहले बाइडन साहब फिर फ्रांस के जो मैक्रोन है, दोनों लाइन में लग के भारत का शुक्रिया अदा किए कि आपके कंपनी के कारण जो हमारे देश के युवाओं को रोजगार मिलेगा। उसके एक महीने बाद ही दूसरी कंपनी है भारत की इंडिगो, उसने सीधे एयरबस को पांच सौ एयरक्राफ्ट का ऑर्डर किया। तो फ्रांस सर नहीं झुकाएगा तो क्या करेगा बताओ? कोई समझ में आ रहा है ना? तो ये, तो ये सब चीजें अभी डेवलप हो रही है और करंट में जो भी हो रहा है ना, उसका अल्टीमेटली जो बेनिफिट मिलेगा वो किसको मिलेगा? इंडिया को मिलेगा, क्योंकि पूरी वर्ल्ड इकॉनमी जो है बहुत बुरे हाल से गुजर रही है। तो गवर्नमेंट का रोल समझ में आ गया, क्योंकि कहीं नहीं गवर्नमेंट अगर रुक गया तो समझो कि कंट्री रुकेगा नहीं बल्कि पीछे की तरफ आएगा। इसलिए डिस्पाइट हार्डशिप, हालात खराब होने के बावजूद भी बजट का साइज हमारा कभी भी कम नहीं। हर एक साल बजट हमारा 10 से 15 परसेंट के रेट पे बढ़ता जा रहा है। ये अलग बात है कि गवर्नमेंट की जो अपनी कमाई है टैक्स और नॉन टैक्स उस अनुपात में नहीं बढ़ा है, जिसके कारण सरकार की निर्भरता अन्य स्रोतों पे बढ़ती जा रही है। यहां तक याद है? तो अब गवर्नमेंट के पास जो है ऑप्शन क्या है? टैक्स रिफॉर्म, लेकिन अभी वो पर्याप्त नहीं है। तो कितने का घाटा है? कितने का घाटा है? सौ रुपए का। गवर्नमेंट जो है अपने खर्चे में कटौती नहीं कर सकती है, एग्री? और गवर्नमेंट जो है अभी इतना सक्षम नहीं है कि पर्याप्त मात्रा में आय का क्या करे, सृजन करे। तो कितने का घाटा है? सौ रुपए का। ये सौ रुपया गवर्नमेंट कहां से मैनेज करेगी? अब मैं डिटेल में शुरू करने जा रहा हूं क्योंकि कम से कम मेंस का दो और मेंस का ढाई जो यूनिट है इससे कवर हो जाएगा। ठीक है, सिर्फ सूचनात्मक नहीं, जो लोग पढ़ते हैं और बस सूचनाओं को, मेन चीज क्या आपको उसका विश्लेषण, चीजों को क्या करना, लिंक करना। तो हंड्रेड रुपीज कहां से आएगा? तो ये सौ रुपया सरकार घाटे में है। अब घाटे का बजट या एक उल्टा वर्ड है सरप्लस। तो कुछ लोग कहते हैं कि घाटे का जो बजट होता है वो सरप्लस बजट से बेहतर होता है। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? तो डिटेल में हम लोग चर्चा करेंगे, उससे पहले जो है एक मैं छोटा क्वेश्चन आपको समझा रहा हूं। क्यों ऐसा कहते हैं? क्योंकि इकॉनमी आगे कैसे बढ़ता है, एक लाइन मेरा याद होगा आपको कि पूरी दुनिया की सरकार की एक ही पॉलिसी है, देश को आगे बढ़ाना। कैसे? प्रोडक्शन बढ़ा करके। प्रोडक्शन is the key, ठीक है। एक गरीब आदमी, गरीब आदमी है, आठ घंटा वो काम करता है, आठ घंटा काम करके थक जाता है वो, लेकिन उसके बाद भी वो चार घंटा ओवर टाइम करता है, करता है, क्योंकि ओवर टाइम में रेट क्या होता है, डबल हो जाता है। तो आठ घंटा काम करके उसके पास इतना एनर्जी कहां से आया कि वो चार घंटा और काम करता है? उसके एनर्जी का स्रोत क्या है? चार घंटा और काम कर रहा है, ऐसा होता है कि नहीं होता है? तो ये उतना एनर्जी उसके पास कहां से आया? उसके एनर्जी का स्रोत क्या है? उसके एनर्जी का स्रोत है उसकी गरीबी, कि अभी और मेहनत करना है, और ज्यादा इनकम जनरेट करना है। पॉइंट समझ आ रहा है? तो चार घंटा वो और काम करता है, ये चार घंटा उसने और क्या किया, प्रोडक्शन किया ना। तो प्रोडक्शन जो बढ़ा है उसके पीछे मेन सोर्स क्या है? उसकी गरीबी। चलो मैं आपसे ही पूछता हूं और ईमानदारी से जवाब देना। मान के मैं चल रहा हूं, मान के क्या चल रहा हूं, हकीकत भी है, आप लोग बहुत धनी आदमी हो, कानपुर में आपके आठ दस मकान हैं, किराए पे है, और मंथली करीब दस लाख रुपए आपका रेंट आता है, ठीक है। तो पचास हजार रुपये का आपको जॉब ऑफर किया जा रहा है, करोगे कि नहीं करोगे? नहीं करोगे। ऐसा क्यों? कोई ओवर टाइम सवाल ही नहीं है। ऐसा क्यों?
सरप्लस। आपके पास क्या है? सरप्लस है। तो सरप्लस आपको काम करने से क्या करता है? रोकता है। तो लॉस ऑफ प्रोडक्शन हुआ। लॉस ऑफ प्रोडक्शन मतलब कंट्री नीचे जाएगा, और वो गरीब है इसलिए ज्यादा प्रोडक्शन कर रहा है ना। तो बेहतर क्या हुआ, डेफिशिएंसी या सरप्लस? डेफिशिएंसी। अभी जैसे आप यंग हो, अभी तो आपकी जिंदगी शुरू नहीं हुई है, अभी पूरी जिंदगी अपना कैरियर बनाना है, परिवार होगा, फिर माता पिता बुजुर्ग होंगे, ठीक है, आपको रेगुलर क्या करना है, वो सब प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो यही आपको बिजी रखेगा, बिजी रखेगा और पूरी जिंदगी पता नहीं कैसे बीत जाएगी, आपको नहीं पता चलेगा, टाइम इतना फास्ट मूव करेगा। अब हम लोग इतने एज के हो गए, लेकिन अभी भी लगता है ऐसे कल की बात है, कॉलेज में थे। तो ये समय एक बार जॉब में आ जाओगे, स्टार्ट अर्निंग, बहुत फास्ट मूव करेगा, सब लोग बिजी होते हैं। लेकिन वही मान लो अभी जो है आपको जो है दस मकान हो जाए, मंथली पचास लाख किराया हो जाए, काम कुछ भी नहीं हो, आपकी सही पूछो तो जिंदगी आज ही क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। जिंदगी का चार्म ही क्या होगा, खत्म हो जाएगा। तो घाटा और सरप्लस, कई बार हमने कहा, दो कहानी मैंने सुना थी, याद होगा, कि जो डेफिशिएंसी is bad, कम है तो बुरा है, लेकिन सरप्लस बस बनाता है। सब जगह लागू होता है। फसल खराब हुआ किसान मारा गया, फसल बहुत अच्छा हुआ किसान और ज्यादा मारा गया, क्यों? वही सरप्लस वाली बात होती है। तो डेफिसिट बजट को अच्छा मानने के पीछे ये भी एक मूल सिद्धांत है, मूल सिद्धांत है। तो हम लोग आगे बढ़े। अब ये सौ रुपये कहां से आएगा? तो गवर्नमेंट देखो इसको कहां से मैनेज करेगी, तो गवर्नमेंट के पास दो विकल्प है, दो विकल्प है, यहीं तक हम लोग थे। पहला कौन सा है? बॉरोइंग, और दूसरा है डिसइन्वेस्टमेंट यानी विनिवेश। डिसइन्वेस्टमेंट यानी विनिवेश, नाम सुना होगा। अब बॉरोइंग में तीन है, इसमें तीन है। पहला आपका जो है वो है आरबीआई, नाम सुना है। दूसरा है मार्केट बॉरोइंग, बाजार से उधारीकरण, ये सुना है कि नहीं सुना है? मार्केट बॉरोइंग या पब्लिक बॉरोइंग, बाजार से उधारीकरण। और तीसरा आपका जो है यूजिंग पब्लिक अकाउंट मनी, लोक निधि के पैसे को क्या करना, इस्तेमाल करना। तो बॉरोइंग में तीन है और इधर चार हो गया। इस चार को बहुत डिटेल में आपको पढ़ना है, क्योंकि देखोगे जितने भी क्वेश्चन होते हैं कि इसी के आसपास घूमते हैं। ठीक है, एक एक करके मैं पढ़ा रहा हूं। और ठीक है, बॉरोइंग में तो ऋण है, तो कितने की कमी है, सौ रुपया ना, तो सौ रुपया के गवर्नमेंट कहां से मैनेज करेगी? तो ओवरऑल गवर्नमेंट के पास दो विकल्प हैं। पहला कौन सा है? बॉरोइंग यानी ऋण, और दूसरा डिसइन्वेस्टमेंट यानी विनिवेश। तो पहले हम किससे शुरू करें? बॉरोइंग से। तो बॉरोइंग में सरकार के पास दो विकल्प हैं, तीन है। पहला कौन सा? आरबीआई से, दूसरा मार्केट से पब्लिक बॉरोइंग, और तीसरा है लोक निधि के पैसे का इस्तेमाल करना, पब्लिक अकाउंट। ये नाम सुना है, पब्लिक अकाउंट, चलो समझ में आ जाएगा। और इधर चौथा कौन सा है? डिसइन्वेस्टमेंट। शुरू करें किससे? बॉरोइंग फ्रॉम आरबीआई। फिर से देखो, अब सरकार का मतलब यहां केंद्र सरकार, आरबीआई और ये आपका गवर्नमेंट। गवर्नमेंट का मतलब फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, इसे सेंट्रल गवर्नमेंट, भारत सरकार। तो एक समय था, मैं वर्ड यूज कर रहा हूं था, अब नहीं है। एक समय था कि भारत सरकार को आरबीआई से ऋण लेने का असीमित अधिकार था। क्या था? असीमित, यानी अनलिमिटेड। इसका क्या मतलब हुआ? बिना किसी लिमिट के। तो भारत सरकार का आरबीआई से बोरो करने का असीमित अधिकार था, लेकिन जो राज्य सरकार हैं तो उनके लिए आरबीआई से बोरो करना था, वो पावर अनलिमिटेड नहीं था बल्कि लिमिटेड था, यानी इस लिमिट से ज्यादा आप नहीं कर सकते हैं। और यह भी सही है इसलिए क्योंकि राज्य सरकारों को असीमित बोरो करने का अधिकार नहीं दिया सकता है, क्योंकि कुछ राज्य हमारे ऐसे हैं कि अगर उनको अधिकार दे दिया तो आरबीआई खाली कर देंगे। नहीं, तो जब बजट पढ़ते हो तो इससे राज्यों का लिमिट क्या है, तो उनके जीडीपी का साढ़े तीन परसेंट तक, शायद आपने देखा होगा, बाद में चर्चा करेंगे, लिमिट फिक्स कर दिया। तो जब जब भी भारत सरकार को पैसे की जरूरत होती थी, भारत सरकार क्या करती, देखो आरबीआई को अपना प्रतिभूति जारी करती थी। क्या जारी करती थी? प्रतिभूति। नाम सुना है? प्रतिभूति, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं सिक्योरिटीज। तो कितने की जरूरत है प्रतिभूति? सरकारी प्रतिभूति सौ रुपए का। और इसी के अगेंस्ट में आरबीआई क्या करती थी? नोट छापती थी। किसको देती थी? भारत सरकार को। और भारत सरकार आरबीआई से क्यों बारो करता था? अपने खर्चे को पूरा करने के लिए, जिससे किसको मेंटेन करे? अरे किसको मेंटेन करे, किस टारगेट को? ग्रोथ। पहले पूरा सीक्वेंस आप देखें, पूरा सीक्वेंस देखें। जब जब भी भारत सरकार को पैसे की जरूरत होती थी, भारत सरकार क्या करता था? अपने प्रतिभूति को जारी करता था। किसको? आरबीआई को। और आरबीआई उसी के अगेंस्ट में, उसी प्रतिभूति के अगेंस्ट में क्या करता था? नोट छापता था और किसको देता था? गवर्नमेंट को। अब गवर्नमेंट जो है आरबीआई से ऋण क्यों ले रही है? अपने खर्चे को पूरा करने के लिए, जिससे कि ग्रोथ रेट को पूरा कर सके। अब पहले समझो प्रतिभूति क्या होता है। एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेप्ट, एक्नॉलेजमेंट। अब जैसे मान लो आप मेरे पास आते हो, मेरे पास आते हो और आप कहते हो सर मुझे उधार चाहिए। मैंने कहा ठीक है, लेकिन प्रूफ तो कुछ होगा ना, तो आप ऐसा करो लिख करके दो कि आज के डेट में मैंने सर से हजार रुपया क्या किया, प्राप्त किया, और दो आई विटनेस का क्या करो, साइन चाहिए। वो मेरे पास आ गया और बदले मैंने आपको क्या किया, ठीक है। तो वो जो है मेरे लिए क्या है, एक तरह का प्रूफ है ना कि इस डेट को मैंने आपको इतना पैसा दिया। ये जो रिटर्न इंस्ट्रूमेंट होता है ना, अब जैसे मान लो नाम सुना होगा किसान विकास पत्र, इसको बोलते हैं एक्नॉलेजमेंट ऑफ डेप्ट। तो दो वर्ड है, एक है बॉन्ड, एक है बिल। सरकार हमेशा बोरो करती है तो दो तरीका होता है, दो तरह की प्रतिभूतियां जारी होती हैं, बॉन्ड और बिल। तो बॉन्ड जो है वो क्या है तरह का, वो भी आपका ऋण पत्र है। बिल भी क्या है, ऋण पत्र है, लेकिन अंतर है। अंतर यह है कि बॉन्ड सरकार जारी करती है किस पर्पज से, तो दीर्घकालीन लोन के लिए, जिसकी मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा होती है, और बिल जो है वो जारी करती है एक साल से कम के लिए। दोनों लोन के कैटेगरी में आता है। और भी अंतर है जो हम लोग आगे पढ़ेंगे। बॉन्ड जो होता है ना, उसकी पहले बात करें तो बॉन्ड पे क्या होता है कि फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। ब्याज दर क्या होती है, फिक्स होती है, यानी उस पे इंटरेस्ट मिलता है। लेकिन बिल जो है ना, उस पे इंटरेस्ट नहीं होता है, वो डिस्काउंट पे जारी होता है। डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, ये बैंकिंग में जाओगे तो मैं पढ़ाऊंगा कि ऑक्शन होता है, जैसे वीक हर एक फ्राइडे को, अब है वो सौ रुपए का, उसका अंकित मूल्य कितना है, सौ रुपया, लेकिन नीलामी होती है और नीलामी के बाद वो पचासी रुपए पे इश्यू हुआ, यानी है वो सौ रुपए का, लेकिन अभी जो खरीदने वाला है वो कितना देगा, पचासी देगा। ठीक है, जो भी उसका मैच्योरिटी है कोई ब्याज नहीं मिलेगा, लेकिन मैच्योरिटी पे उसको सौ रुपए मिलेंगे। ये समझ में आया? आपको ब्याज नहीं मिलेगा। खरीदते वक्त आपको पंद्रह परसेंट डिस्काउंट पे जारी किया गया, यानी हर एक, एक बिल पे आपको सिर्फ कितना देना पड़ा, पचासी रुपया, लेकिन मैच्योरिटी पे आपको सौ रुपया मिलेगा, ब्याज नहीं मिलेगा, फिर भी आपकी कमाई है। ये जो गैप है, ये पंद्रह रुपया जो डिस्काउंट है, वही आपके लिए क्या है, एक तरह का इनकम है ना। तो दोनों में अंतर है, दोनों का प्रकृति ऋण का है। थोड़ा मैं बॉन्ड की बात करूं, बॉन्ड जो है पूरे दुनिया की सरकारें जारी करती है, और भारत सरकार बॉन्ड क्यों जारी करती है, सेकंड में इसका काम आएगा बाजार सुधारीकरण। सरकार जो बॉन्ड जारी करती है, पर्पस क्या है, पब्लिक से लोन लेना, जिससे कि अपने खर्चे को क्या करे, पूरा कर सके। अब सरकार के जो बॉन्ड हैं वो भारत के लोगों के बीच में आज भी जारी किए जाते हैं और बहुत ही पॉपुलर है, बहुत ही पॉपुलर है। अलग अलग नामों से, नाम से क्या फर्क पड़ता है, काम की बात करो। शुरुआती दौर में जैसे आया था नेशनल डिफेंस बॉन्ड, वो आपने नहीं सुना होगा। फिर आया, बहुत पॉपुलर हुआ था एनएससी, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट, सुना है? नहीं सुना है, ठीक है। पढ़ोगे कट और पेस्ट तो कहां से सुनोगे, बुक तो पढ़ते नहीं होगे। खैर, उसके बाद जैसे किसान विकास पत्र सुना होगा, अभी भी है, अभी भी है। तो किसान विकास पत्र अगर आपको खरीदना हो तो आज कहां से खरीदोगे, आज भी खरीद सकते हो।
पोस्ट ऑफिस मेन जो पोस्ट ऑफिस जीपीओ है ना, वहां पे एक आपको सेपरेट काउंटर मिलेगा, जहां पे लोग लाइन लग के क्या करते हैं। ये बहुत ही पॉपुलर है और काफी पुराना है। 2011 में इसको बंद कर दिया गया था, उस वक्त सरकार यूपीए की थी ना। फिर 2014 में जब नई सरकार बनी है तो दोबारा इसको रीडिजाइन किया है और 2014 में जब इश्यू हुआ था तो ब्याज की दर थी आठ दशमलव सात परसेंट, आठ दशमलव सात परसेंट, कम है ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। और उस दर के हिसाब से वो 100 महीने के बाद, 100 महीने का मतलब 8 साल और 4 महीने के बाद वो पैसा आपका डबल हो जाएगा। इधर ब्याज दर कम हो गया, तो ब्याज दर जब कम होगा तो डबल होने में महीना ज्यादा लेगा कम लेगा, ज्यादा मैथमेटिक्स है, ज्यादा लेगा। अब 125 जो है, ठीक है, तो ये जब सरकार जारी करती है तो पर्पस क्या है, क्यों जारी करती है? ऋण पत्र है, पर्पस है पब्लिक उसको खरीद के सरकार को क्या करे, लोन दे, जिससे सरकार अपने खर्चे को क्या करे, पूरा करे। अब लोगों को अपने तरफ, ठीक है, क्यों बहुत पॉपुलर है? क्योंकि जब आप सरकारी बॉन्ड में निवेश करते हैं, इसका मतलब आप सरकार को क्या दे रहे हैं, लोन दे रहे हैं, तो आपका पैसा कितना सेफ है? 100%। वहां सेफ नहीं है तो कहीं भी सेफ नहीं है, रिटर्न भी बहुत बढ़िया है, और ऊपर से आपको टैक्स में भी छूट देती है सरकार। तो टैक्स में अगर आपको छूट देती है, इसका मतलब जो आपका प्रभावी रिटर्न है वो ज्यादा हो गया ना, ज्यादा हो गया। तो ये सरकारी बॉन्ड बहुत पॉपुलर है, लेकिन सरकार पब्लिक को ऐसे कभी नहीं बताएगी यहां पे 100 रुपए की जरूरत है। गवर्नमेंट पब्लिक को कभी ऐसा नहीं कहती है कि ये जो बॉन्ड मैं जारी कर रहा हूं ये इसलिए कि, कि हालत बहुत खराब है, खर्चा ज्यादा और कमाई कम है, तो आप लोग इस बॉन्ड को खरीद के मुझे क्या करें, लोन दें, जिससे मैं अपने खर्चे को क्या करूं, पूरा कर। है तो यही ना, है तो यही। लेकिन पब्लिक को ऐसा अगर कहा जाएगा कोई नहीं खरीदेगा। तो पब्लिक से सरकार कहती है निवेश का सुनहरा मौका, निवेश का सुनहरा मौका, सरकारी बॉन्ड में निवेश करें और आपका पैसा इतने दिन के बाद क्या होगा, डबल हो जाएगा। और लोगों को अपने तरफ अट्रैक्ट करने के लिए टैक्स में छूट भी मिलता है। तो बहुत ही पॉपुलर है और पूरे दुनिया में, सिर्फ भारत सरकार नहीं, दुनिया के जितने भी देश हैं, चाहे भारत सरकार हो, अमेरिकन सरकार हो, यूरोप की सरकार हो, सारे देश, सबकी समस्या एक ही है, सारे घाटे में। और हर एक सरकार बॉन्ड जारी करती है। दुनिया में आज के डेट में कम से कम 150 प्रकार का बॉन्ड जारी होता है।
डेढ़ सौ प्रकार का। ठीक है, सबका टर्म्स एंड कंडीशन क्या होता है? अलग होता है। किसी का ब्याज दर क्या होगा? अलग होगा। किसी का मैच्योरिटी का पीरियड क्या होगा? अलग होगा। लेकिन है सब एक ही, और क्या है वो? ऋण है ना। तो ठीक है, अब वैश्वीकरण का दौर है, पता होगा, free movement of capital, free movement of capital. तो भारत के ऊपर अभी जो टोटल कर्जा है वो तकरीबन है 2.82 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर, यानी 3 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर के आसपास, जबकि जीडीपी कितना हमारा 3.7, तो 84% है वो, पढ़ते हो ना, डेप्ट टू जीडीपी रेशियो, वो करीब 84% है। रुपये में देखें, डॉलर में देखें तो 3 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर से कम है। तो हमारा तो चलो ठीक है 3 ट्रिलियन है। हम बात करें अमेरिका की, अमेरिका का जीडीपी है 27 ट्रिलियन डॉलर, उसके ऊपर टोटल कर्जा कल तक का जो डेट है वो है इकतीस दशमलव छह ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर। जीडीपी ज्यादा है। और रुपये में, रुपये मतलब करेंसी में तो करीब 32 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर पहुंच गया। हमारा 3 से भी कम है। अब सोच सकते हो क्या हाल है। और सबसे तो बुरा हाल है चाइना का। चाइना का जीडीपी ठीक है 16 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर है। चाइना के जीडीपी के आंकड़े पे भी लोग भरोसा करना तो क्या हो रहा है नहीं, तो चाइना का 16 है और उसके ऊपर पता है टोटल कर्जा कितना है? 53 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर है, 350% चाइना का काम तमाम हो चुका है। जितना जा सकता था ऊपर नकली सामान बना बना के इतना आगे पहुंच गया, हम असली बना के भी कुछ नहीं कर पाए। अरे हमारे गांव का जो प्रोडक्ट है सारा क्या है? असली है ना, चाइना का प्रोडक्ट। एक फोन छोड़ दो तो चाइना को कोई ऐसा प्रोडक्ट बताओ ना जो कि पूरे दुनिया में क्वालिटी के लिए जाना जाता हो। और फोन भी इसलिए चूंकि आपके जैसे छात्र हैं बिना चाइनीज फोन के जिनका गुजारा नहीं है, सेल्फी के लिए सुना कैमरा उनका बड़ा अच्छा होता है। कोई प्रोडक्ट बताओ तो चाइना में मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, क्योंकि बाहर की कंपनियां जाके वहां क्या कर रही हैं, प्रोडक्शन कर रही हैं। वो जिस दिन बाहर बाहर हो चुकी हैं, हो ही गई हैं। साढ़े आठ हजार कंपनियां जो है चाइना छोड़ चुकी हैं, छोड़ करके कुछ इंडिया में आ गए हैं, कुछ फिलीपींस और कुछ साउथ कोरिया में। चाइना के बैंक पास पैसा नहीं है, खाने के लिए अन्न नहीं है, तो यही सब चीजें हैं। तो बॉन्ड का मतलब समझ आ गया। अब अमेरिकन सरकार बॉन्ड जारी करती है, कौन खरीद सकता है? अमेरिकन सरकार बॉन्ड जारी करती है तो who can buy, कौन खरीद सकता है? कोई भी, आप भी खरीद सकते हो। वैश्वीकरण का मतलब ही है फ्री मूवमेंट ऑफ कैपिटल। ये अलग बात है, आपको जानकारी नहीं है। अमेरिकन सरकार के का बॉन्ड का सबसे बड़ा खरीदार चाइना ही है।
उसके पास तकरीबन एक दशमलव सात ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर के बराबर जो है बॉन्ड है। सेकंड नंबर जापान का है 1.03 ट्रिलियन अमेरिकन डॉलर। आरबीआई भी खरीदता है, आरबीआई भी खरीदता है। आरबीआई आरबीआई के पास जो अमेरिकन सरकार का बॉन्ड है वो तकरीबन कितना है, 15 से 20 बिलियन डॉलर के पास बीच में, 20 बिलियन डॉलर, एक बिलियन का मतलब एक अरब, इतने के बराबर आरबीआई ने अमेरिकन सरकार के बॉन्ड को खरीदा हुआ है, यानी अमेरिकन सरकार को लोन दिया हुआ है। आरबीआई ऐसा क्यों करती है? बहुत सिंपल कारण है। भारत ने एफडीआई को मंजूरी कब दी? 91। तो विदेशी कंपनी जब भारत आती है, और एक चीज और पढ़ते होगे कि भारत का विदेशी मुद्रा भंडार जो है वो 600 बिलियन डॉलर के आसपास है, लेकिन क्या वो पूरा 600 बिलियन डॉलर जो है वो डॉलर के फॉर्म में है? नहीं, बहुत चीजें उसमें जो आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो अमेरिकन जो है एक कंपनी आती है भारत निवेश करने के लिए, मान लो यूपी में ही कानपुर में इंडस्ट्री लगाएगी, क्या लेके आएगी? डॉलर। तो डॉलर तो भारत में इन्वेस्ट नहीं होगा ना, डॉलर कहां जमा होगा? आरबीआई। आरबीआई का रिजर्व क्या होगा? बढ़ेगा। और आरबीआई उसको कंपनी को क्या देगी? रुपया देगी, रुपया में इन्वेस्ट करेगा। अब आरबीआई उस डॉलर को क्या करे? रिजर्व बढ़ा आरबीआई का। क्या आरबीआई उस डॉलर को अपने लॉकर में डाल करके ताले लगा दे? क्यों नहीं? अरे इतना बहुमूल्य मुद्रा है। कहा जाता है कि जेब में डॉलर हो, जुबान पे अंग्रेजी हो, तभी वैश्वीकरण नहीं। तो आरबीआई डॉलर का क्या करे? लॉकर में बंद कर दे? नहीं। कारण कि जो करेंसी होता है ना, उसका दो साइड होता है। एक, वो दुनिया का सबसे बेहतर एसेट माना जाता है, बेस्ट एसेट, और दूसरा वर्स्ट एसेट। बेस्ट क्यों? On the ground of liquidity. Currency को देखते ही कॉन्फिडेंस लेवल क्या होता है? बढ़ जाता है। आंखों को ठंडक पहुंचती है, जेब में डाल दो तो जेब गर्म हो जाता है, ठीक है, पता है। तो ये, लेकिन वर्स्ट एसेट क्या है कि on the ground of profitability, यानी करेंसी खुद ब खुद नहीं बढ़ता है जब तक आप उसके रूप को बदल नहीं दें। समझने की कोशिश करो, करेंसी का सबसे जो बुरा हाल है उसकी प्रॉफिटेबिलिटी जीरो होती है। करेंसी खुद ब खुद नहीं बढ़ता है जब तक आप उसके फॉर्म को चेंज न कर दें। I hope ये समझ में आया। एक ऐसा काम करो, दस हजार रुपये ले लो, एक पर्स ले लो, पर्स में डाल दो और बंद करके घर में किसी कोने में डाल दो। तीन महीने तक छूना नहीं है पर्स को, ठीक है। और तीन महीने के बाद उस पर्स को निकाल के काउंट करो तो बढ़ के दस हजार रुपया कितना हो जाएगा? उतना ही रहेगा, बढ़ जाएगा, घट जाएगा, उतना ही, हाँ उतना ही रहेगा पक्का। ठीक है। शादीशुदा हो, आर you married? तब क्यों घटेगा?
उतना ही रहेगा ना, ठीक है, तो उतना ही रहेगा, ना बढ़ेगा ना। तो वही चीज तो मैं भी कह रहा हूँ, ठीक है, तो उतना ही रहेगा, ना बढ़ेगा ना घटेगा। अब देखो, ठीक है, तो प्रॉफिटेबिलिटी जीरो है, ना बढ़ेगा घटेगा। ये इसका वर्स्ट स्टेज है, इससे बुरा कोई एसेट नहीं हो सकता है। ये इंडिया है, यहां सब कुछ संभव है। अभी मैं तीन चार साल पहले एक बाबा, इंडिया में तो बाबा लोग भी तो समय होता है उनका, हाँ, एक बाबा का प्रवचन देख रहा था मैं, तो उनका कहना था कि अगर आप काले पर्स में रुपया रखते हैं वो खुद ब खुद बढ़ जाता है। काले पर्स में अगर आप पैसा रखोगे तो पैसा खुद ब खुद क्या हो जाएगा। तो खैर वो तो बाबा थे, भक्तगण उनसे भी महान। उसके प्रवचन के बाद जो है भारत में काले पर्स की मांग बढ़ गई। और ये देश कहता है कि हम विकसित देश बनेंगे। मानसिक गरीबी की दर भारत में निन्यानवे परसेंट से ज्यादा है, ध्यान रखिएगा। वो कौन थे इतने बड़े महात्मा? ठीक है, आजकल मार्केट से आउट है मुझे लगता है। निर्मल बाबा थे, नाम सुना होगा, हाँ, तो आजकल मैं नहीं देखता हूँ। तो इस तरह के बड़े बड़े लोग भारत में आए हैं और उनके भक्त उनसे भी। तो रुपया का है। अब डॉलर की बात करें, डॉलर जो दुनिया के सबसे पावरफुल करेंसी है, अगर लॉकर में उसको आरबीआई डाल के बंद कर दे तो इससे कोई गलत डिसीजन हो सकता है? नहीं, क्योंकि डॉलर को हम कहां इन्वेस्ट कर सकते हैं? पूरी दुनिया में कहीं भी। अब कितना अच्छा इंटरेस्ट, अमेरिकन कंपनी आई, डॉलर लेके आई, आरबीआई ने रुपया दे दिया, वो अपना इंडिया में काम कर रहा है। वही डॉलर लेके आरबीआई ने क्या किया, उसी के सरकार के बॉन्ड को खरीद लिया, यानी उसी के सरकार को लोन दे दिया। तो उससे फायदा क्या आरबीआई को? अरे उस पर ब्याज मिलेगा ना, ब्याज भी किस करेंसी में? डॉलर में। तो रिजर्व क्या होगा? बढ़ेगा। वैश्वीकरण का दौर है, free movement of capital, point समझ में आ रहा है ना? तो एक नया अपॉर्चुनिटी लेकर के आए, क्योंकि उतना तो चूंकि पीसीएस का आपका बैच है तो मैं थोड़ा लिमिट कर रहा हूं। I hope चीजें समझ में आ रही हैं। तो बॉन्ड का मतलब, अब पूरे दुनिया मैंने क्या कहा कि कम से कम डेढ़ सौ प्रकार का बॉन्ड जारी होता है। अब मुझे भी सबका नाम नहीं पता, और लेकिन एक ही चीज है कि सबका प्रकृति क्या है, ऋण का है। ऋण की प्रकृति का, तो सरकार जो बॉन्ड जारी करती है उसका एक कॉमन नाम है, बता सकते हो क्या नाम है? सरकार जो है सोवरेन बॉन्ड। सोवरेन का मतलब आ, क्या बोलते हैं, अरे हिंदी में क्या बोलते हैं सोवरेन का? संप्रभुता, सोवरेन बॉन्ड यानी सरकार के द्वारा जो जारी बॉन्ड होते हैं उसका नाम क्या है? सोवरेन बॉन्ड, ठीक है, संप्रभुता बॉन्ड। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है। एक होता है, ठीक है, तो सोवरेन जैसे अभी भारत में है सोवरेन गोल्ड बॉन्ड, सुना है ना, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड। अब भारत में गोल्ड में निवेश करना लोग बड़ा शुभ ही मानते हैं, खास करके जो लोग हिंदू धर्म को फॉलो करते हैं। और साल में दो दिन, धनतेरस और अक्षय तृतीया, दो दिन गोल्ड खरीदते हैं। और ये चीज जो है शायद मैंने पढ़ा भी था आपको, तो इस धनतेरस में क्या खरीदना है? सोवरेन गोल्ड बॉन्ड, याद है ना, वो ज्यादा प्रॉफिटेबल है। तो बात करें हम लोग, ठीक है, तो सरकार के द्वारा जो जारी बॉन्ड है उसको हम क्या कहते हैं? संप्रभुता, सोवरेन, ठीक है, बॉन्ड, याद रहेगा। एक और होता है अर्ध सरकारी, नाम सुना है ना, ये तो सरकारी बॉन्ड हो गया। और एक होता है अर्ध सरकारी, जिसको हम लोग कहते हैं क्वासी सोवरेन, क्वासी सोवरेन, अर्ध सरकारी। ये जो बॉन्ड होते हैं ना, ये कोई दूसरा एजेंसी जारी करता है, लेकिन supported by whom? By the government, यानी कोई दूसरा, जैसे भारत में इंडियन ऑयल ने बॉन्ड जारी किया, पर्पस क्या था? बॉन्ड जारी करके पब्लिक से लोन लेके अपने बिजनेस को क्या करना, बढ़ाना। लेकिन वो सपोर्ट किसका था उसको? गवर्नमेंट का। इससे उसको फायदा क्या हुआ? अरे भारत के लोगों को सरकारी बॉन्ड चाहिए, पूरा नहीं तो आधा भी चलेगा, नहीं अर्ध सरकारी, तो वो हाथों हाथ क्या हो गया, ठीक है। अभी भी है ऐसा, ठीक है, सरकारी वर्ल्ड का जो इमेज है ना वो अभी भी है और आगे भी रहेगा। प्राइवेट कितना भी हो ना, लाख आप में क्वालिटी हो, अंत में एक वर्ड क्या आ गया, प्राइवेट, ये तो फिर सारा क्वालिटी एक ही झटके में खत्म हो गया। भले आप किसी बड़े कंपनी के सीईओ क्यों ना हो, करोड़ों में आपकी सैलरी हो, लेकिन फिर वही बात किसी प्राइवेट जॉब में नहीं, और गवर्नमेंट जॉब में हो लेकिन क्लास फोर्थ एम्प्लॉय भी हो, समझ में आ रहा है ना, उसका अपना ही कुछ क्या है, एक महत्व है। तो ये सब चीजें चलते रहेगी धीरे धीरे। तो सोवरेन बॉन्ड और क्वासी सोवरेन बॉन्ड, और सरकार अंतर समझ में आ गया। सोवरेन बॉन्ड गवर्नमेंट जारी करती किस लिए? अपने लिए। और ये कौन जारी करता? कोई दूसरा एजेंसी, जिसको कौन सपोर्ट करता है, उसको फायदा फिर क्या है, उसको बेचने में आसानी होती है, आसानी होती है। ठीक है, अब जरा आ जाएं, ठीक है, बिल की बात करें। बिल भी क्या है? ऋण पत्र है, लेकिन बिल और बॉन्ड में क्या अंतर है? बॉन्ड की मैच्योरिटी एक साल से ज्यादा होती है और बिल की एक साल से कम। और बेसिक अंतर क्या है कि बॉन्ड पे जो है इंटरेस्ट फिक्स होता है, लेकिन बिल पे इंटरेस्ट नहीं होता है। वो इश्यू होते किस पे? डिस्काउंट पे, और ब्याज नहीं मिलेगा। और जिस प्राइस पे इश्यू हुआ है, जैसे सौ रुपए का है लेकिन पचासी पे इश्यू हुआ है, तो यानी हर एक, एक बिल को खरीदने के लिए आपको कितना देना पड़ा? एटी फाइव। लेकिन ऑन मैच्योरिटी आपको मिलेगा कितना? सौ रुपया। तो वही पंद्रह रुपया आपका क्या है? गेन है। अंतर समझ में आ रहा है? तो यहां पे हम किससे बात कर रहे हैं? बॉरोइंग फ्रॉम Borrowing from where? RBI. अब यहां पे भारत सरकार जो जारी करती है उसका नाम जरा देखो क्या है। उसका नाम है, जो प्रतिभूति जारी करती है उसका नाम है ट्रेजरी बिल। उसका नाम क्या है? Treasury bill. अब ट्रेजरी बिल दो तरह का होता है। पहला जो है उसका नाम है एडहॉक। एक चीज और, ये जितने भी वर्ड्स आ रहे हैं ना, ठीक है, इसी को देवनागरी में भी बुक में लिखा गया है, क्योंकि ट्रांसलेशन का कंसेप्ट खत्म हो गया है। ट्रांसलेट कर करके हमने चीजों को इतना क्लिष्ट बना दिया ना, अब जो भी अंग्रेजी वर्ड आता है उसी को हम लोग क्या करते हैं देवनागरी में। और दूसरा आपका जो है रेगुलर, दूसरा कौन सा? रेगुलर। दो तरह का ट्रेजरी बिल जारी करती है। तो यहां जो भारत सरकार जारी कर रही है वो कौन सा बिल है? एडहॉक ट्रेजरी बिल, ठीक है, इसको भी छोड़ दो। ये हम लोग पढ़ेंगे बैंकिंग में, आज भी है। और बैंकिंग में एक शायद आपने नाम सुना होगा एसएलआर का, एसएलआर का, ठीक है। तो एसएलआर में इसका इस्तेमाल होता है, अभी भी आरबीआई इस्तेमाल करती है। और यहां पे आप अगर चाहिए ना तो यहां बैठ के आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि रिटेलर्स को हम लोग को परमिशन दे दिया गया है कि कैसे हम यहां पे इन्वेस्ट करेंगे, मैं बताऊंगा उस वक्त। तो जिस ट्रेजरी बिल की बात हम लोग कर रहे हैं वो कौन सा ट्रेजरी बिल था? एडहॉक, यानी कितने का जारी किया? सौ रुपए का। अब इसी के अगेंस्ट में आरबीआई क्या करती थी? नोट छापती थी और भारत सरकार को दे रही। आप यहां पे मेन चीज ध्यान देखिए, आरबीआई जो यहां पे सौ रुपया छाप रही है कि उसका आधार क्या है? एडहॉक ट्रेजरी बिल। और नोट छाप करके भारत सरकार को दिया, तो भारत सरकार के लिए ये ऋण हो गया। तो भारत सरकार आरबीआई से ऋण क्यों ले रहा है? अपने खर्चे को पूरा करने के लिए, जिससे कि ग्रोथ का टारगेट पूरा हो सके। पॉइंट समझ आ रहा है? अब देखो 1990 में इकोनॉमी कोलैप्स कर गई थी, अगर आपको याद हो, आज भी। तो कोलैप्स, इतनी बड़ी इकोनॉमी अगर कोलैप्स करती है तो ये रातों रात नहीं हुआ। इसके पीछे उन्नीस सौ इक्यावन से 1990 तक की कुछ गलत पॉलिसी सरकार की थी, जिसने, जिसमें एक सबसे बड़ा ये भी पॉलिसी था। ये बहुत ही पॉपुलर पॉलिसी था, इसको कहा जाता था, आप नोट कर लें, क्वेश्चन भी आता है, घाटे की वित्त व्यवस्था। घाटे की वित्त व्यवस्था, अंग्रेजी में डेफिसिट फाइनेंसिंग, घाटे की वित्त व्यवस्था। यहां पे इसको फिर से पढ़ो, पढ़ के समझ में आ जाएगा। यानी भारत सरकार के घाटे को पूरा करने के लिए वित्त की व्यवस्था किसने की? आरबीआई ने। कैसे? सामने बोर्ड पे है, कैसे? नोट छाप के।
अरे उसमें करना क्या था, भारत सरकार को जब भी पैसा चाहिए वो बना होता, लिखित रूप से साइन करके मोहर लगा के दे दिया, आरबीआई ने क्या क्या नोट छाप करके दे दिया। अब बैंकिंग में जब जाओगे, जब पढ़ोगे तो वहां पे बहुत सारे कंसेप्ट हैं, जैसे सुना होगा एम जीरो है, एम वन है, नाम सुना है? एम नाम सुना है, नहीं सुना है? तो ये जो आरबीआई जो नोट छापती है ना, इसको कहते हैं एम जीरो, और ये हाई पावर मनी है, यानी इसका जो असर होता है इकोनॉमी में वो कई गुना ज्यादा होता है। यानी आरबीआई अगर सौ रुपये छापती है तो अर्थव्यवस्था पे उसका जो असर है वो सौ ही नहीं होगा, बल्कि कई गुना ज्यादा। उसको हम डिस्कस करेंगे, मल्टीप्लायर कंसेप्ट है। इसको लेमैन टर्म में कहा जाए, ये आग लगाने वाला पैसा है। इसका असर, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि जो दिखता है वो है नहीं और जो है वो दिखता नहीं है। इसका इंपैक्ट जो मैंने एग्जांपल दिया कि सौ रुपया हम आप खर्च करते हैं और वही सौ रुपया गवर्नमेंट खर्च करती है, तो अर्थव्यवस्था पे ज्यादा असर किस किस पे होगा? गवर्नमेंट वाला एग्जाम्पल तो मैंने बताया। उसी तरह से ये जब बैंकिंग पढ़ोगे तो एक वर्ड सुना होगा, बैंक जो है वो क्रेडिट क्रिएट करती है, क्रेडिट क्रिएशन होता है, तो वो छापेगी आरबीआई सौ रुपया, लेकिन इसका असर हो सकता है अर्थव्यवस्था में, मान के चलो कि दस गुना भी हो सकता है, डिपेंड करता है कि क्रेडिट क्रिएशन का रेट क्या है। मैं एक छोटा सा क्वेश्चन दे रहा हूं, आज की बात करें, आरबीआई ने कहा कि मैंने अभी तक टोटल नोट जो छापे हैं, जो मार्केट में है, वो है सत्ताईस लाख करोड़। सत्ताईस लाख करोड़ के बराबर आरबीआई नोट छापे हैं। और बैंक कहती है कि पब्लिक, सारे बैंक, बैंक कहती है कि सारे पब्लिक के ऊपर हमारा कुल जो लोन है वो तकरीबन सौ लाख करोड़ के आसपास, सौ लाख करोड़ के आसपास। ये कैसे पॉसिबल है कि आरबीआई कहती है कि हमने जो टोटल नोट छापा है वो सत्ताईस लाख करोड़, और बैंक क्या कह रही है कि टोटल हम लोगों का जो पब्लिक के ऊपर लोन है वो कितना है, सौ लाख करोड़ है। तो जब आरबीआई ने सिर्फ सत्ताईस लाख करोड़ छापा है तो बैंकों ने सौ लाख करोड़ लोन दे कैसे दे दिया? क्या संभव है? नहीं है। क्वेश्चन समझ में आ गया ना? ठीक है, संभव है कि नहीं? बिल्कुल संभव है। ये सब आप बैंकिंग में पढ़ोगे, क्योंकि बैंक क्रेडिट क्रिएट करती है, उसका जो है, ठीक है, ये भी समझ लो आरबीआई ने सौ रुपया छापा तो उसके कारण हो सकता है कि कंट्री में इन्वेस्टमेंट हजार रुपये से बढ़ गया। तो ये आरबीआई नोट छाप रहा है, ये फ्रेश करेंसी प्रिंट हो रहा है ना, ये तो नोट जो आरबीआई छाप रही है कौन सी फ्रेश करेंसी, इसको टेक्निकली हम लोग कहते हैं reserve money, high powered money. नाम से पता है हाई पावर्ड मतलब बड़ा पावर, नहीं डॉक्टर नहीं कहता ये मत खाना बहुत हार्ड है, ठीक है, तो हाई पावर्ड है। इसका इकोनॉमी पे जो असर होता है वो बहुत बहुत ज्यादा, बहुत बहुत ज्यादा। डेफिसिट फाइनेंसिंग, घाटे की वित्त व्यवस्था, यानी सरकार के घाटे को पूरा करने के लिए वित्त की व्यवस्था किसने की?
आरबीआई ने। कैसे? नोट छाप करके। और भारत सरकार के लिए पैसा प्राप्त करने का इससे कोई आसान जरिया नहीं हो सकता है। जब आरबीआई मशीन लेके तैयार हो, जब जितना चाहिए बस तुरंत क्या किया, साइन किया, आरबीआई को दिया, आरबीआई ने क्या किया, नोट छापा और गवर्नमेंट दे दिया। अब ये जो पॉलिसी थी इसका थोड़ा हिस्ट्री देखो, हिस्ट्री देखो, इस पे क्वेश्चन अभी भी आता है क्वेश्चन। अब इसको हम लोग बोलते थे मौद्रिक घाटा। आजकल पढ़ते हो ना राजकोषीय घाटा, तो पहले हमारे देश में क्या था, मौद्रिक घाटा कंसेप्ट था, बजटी घाटा बोलते थे, वो खत्म हो चुका है। ठीक है, इसको क्या कहते हैं हम लोग, मौद्रिक घाटा, यानी सरकार के घाटे का मौद्रीकरण किया गया। इसका मतलब समझ आ गया, सरकार के घाटे का क्या किया गया, मौद्रीकरण, यानी सरकार के घाटे को पूरा करने के लिए आरबीआई ने क्या किया, नोट छापा। समझ में आ रहा है? अब जैसे अंग्रेजी वर्ड है, जैसे आरबीआई नोट छापती है, डिमोनेटाइजेशन, इसका क्या मतलब हुआ कि मार्केट में जो मनी था उसको आरबीआई ने क्या किया, निकाल लिया, चाहे हाथ से निकाल लिया, खत्म कर दिया। ठीक है, तो वही आरबीआई नोट छाप के मार्केट में लगती है, तो उसको कहता है कि मार्केट बाजार का मौद्रीकरण हो रहा है, यानी मोनेटाइजेशन हो रहा है। तो यहां पे ये जो पॉलिसी है, क्या सरकार के लिए पैसा प्राप्त करने का एक सबसे आसान जरिया था? बिल्कुल जरिया था। क्यों जरिया था? यहां पे गवर्नमेंट को पब्लिक के पास जाने की जरूरत भी नहीं है। पब्लिक को जो है टैक्स रिफॉर्म क्यों करे, डेमोक्रेसी है, पांच साल में एक बार मुलाकात होगी। जब आरबीआई मशीन लेके तैयार है तो why to disturb the people. अब ये पॉलिसी जो शुरू में आया था ना, ये इसलिए नहीं आया था कि सरकार के घाटे को पूरा करे, बजट के खर्चे को पूरा करे, बल्कि इसलिए आया था कि सरकार का बैंक कौन है, आरबीआई सरकार का बैंक है। तो जैसे गवर्नमेंट का भी क्या होता है ना, सरकार चलाने में जो डे टू डे खर्चा होता है ना, बिल्कुल उसी तरह से जैसे आपका पॉकेट खर्च है, आपका जो पॉकेट खर्च है, डे टू डे खर्च है, उसके लिए आपके पेरेंट्स आपको पैसा देते हैं। कहीं कहीं पे लिमिट लगा दिया जाता है कि पर मंथ दो हजार, जो आप मानते नहीं हो, हमेशा क्रॉस कर जाते हो, ऐसा होता ही नहीं होता है। खैर आप बड़े हो रहे हो तो ये चीजें। तो गवर्नमेंट का भी जो डे टू डे खर्चा है उसको पे करने के लिए, चलाने के लिए क्या पैसा चाहिए हाथ में? बिल्कुल। अब जैसे पार्लियामेंट चलता है, पार्लियामेंट का सेशन हमेशा तो नहीं होता है, और पार्लियामेंट का एक घंटे का खर्चा मुझे लगता है कि कुछ करोड़ रुपया होता है। ये लोग तो नेता लोग पता है तुरंत अपना बिल देते हैं, इनका पेमेंट भी आप डिले नहीं कर सकते। तो गवर्नमेंट का जो डे टू डे खर्चा है उसको चलाने में अगर गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं है तो गवर्नमेंट इसका इस्तेमाल कर सकती थी। किसका? इसका आरबीआई से बोरो कर सकती थी।
बजट के खर्चे को या घाटे को पूरा करने के लिए ये नहीं आया था। इंडिया में प्रॉब्लम शुरू हुआ 1950 के बाद। देखो जरा, ठीक है, सारा लिंक्ड है, सारा लिंक्ड है। देखो कैसे आज ही आज आज नहीं कल की बात करें, कल मेंस का एक टॉपिक जो है पांच मिनट में आप पूरा कमांड हो जाएगा, पांच मिनट में, और कहीं से भी क्वेश्चन पूछेगा बहुत बढ़िया से लिख सकते हो। सिर्फ पांच मिनट लगेगा मुझे एक टॉपिक कंप्लीट करने। अभी सारे डायमेंशन में क्या कर रहा हूं, ओपन कर रहा हूं, ठीक है। दो तीन चीज आपको सिर्फ ध्यान रखना पड़ेगा। 1950 पे योजना आयोग बना, ये तो बताइए। सैंतालीस से जो 50 का पीरियड था वो तीन साल अच्छा नहीं था। एक तो अंग्रेज जाते थे सब कुछ ले गए, एक तो दूसरा था अकाल पड़ गया था, याद करो, ऊपर से पाकिस्तान को पचपन करोड़ रुपया दिया, और चौथा आपका संविधान लिखा जा रहा था। तो 50, ठीक है, छब्बीस जनवरी 50 के बाद थोड़े स्टेबल हुए देश। तो तय हुआ कि हम जो जाएंगे आगे बढ़ाएंगे प्रॉपर प्लानिंग के थ्रू। तो किसका कंसेप्ट आया? योजना आयोग। तो देखो जो पढ़ते जब आप हो तो योजना आयोग जो है उसने कहा कि हम पंचवर्षीय योजना पे जाएंगे, बिल्कुल सही था, क्योंकि वो समय अलग था, वैश्वीकरण का दौर नहीं था। उस वक्त के हिसाब से वो जो फाइव ईयर प्लान था वो रेलेवेंट था। आज नहीं है, आज वैश्वीकरण का दौर है। कल क्या होगा आपको नहीं पता है। कल को मान लो गल्फ में लड़ाई शुरू हो जाए, ठीक है, सारा तेल का सप्लाई क्या होगा, डिस्टर्ब हो जाएगा, इकोनॉमी आपकी क्या हो जाएगी। तो आज के डेट में कल क्या होगा आपको नहीं पता है, तो पांच साल का लंबा प्लान करने का कोई मतलब ही नहीं है, कोई मतलब नहीं है। तो एक ही चीज एक समय पे सुटेबल होता है, लेकिन दूसरे समय में तो उस सुटेबल नहीं रहता है। इसलिए हमने अपने क्या किया है, प्लानिंग का स्वरूप ही क्या कर दिया, चेंज कर दिया। तो उस वक्त जो 1950 की बात करें, मिस्टर नेहरू प्राइम मिनिस्टर थे, तो शायद उनके बारे में आपने सुना होगा कि उनका जो बचपन कह लो या यंग डेज था, विकसित देशों में बीता था, तो वो उनके कल्चर से बड़े प्रभावित थे और उनका मानना था कि देश में अर्थव्यवस्था को गति तब तक नहीं मिल पाएगी जब तक देश में हेवी इंडस्ट्री नहीं लगेगी। हेवी इंडस्ट्री समझते ना, यहां तक कि गति मतलब आर्थिक क्रिया, उत्पादन, आय और व्यय, याद करो एक ही सिक्का का क्या है, तीन पहलू है। तो हेवी इंडस्ट्री की बात करें तो, लेकिन इतने बड़े देश में अच्छे वो चीज, क्योंकि कृषि के आधुनिकीकरण के लिए भी जितनी सारी चीजें चाहिए वो सारे इंडस्ट्री का प्रोडक्ट है। ट्रैक्टर कहां बनता है? इंडस्ट्री में। थ्रेशर कहां बनता है? इंडस्ट्री में। पेस्टिसाइड्स इंडस्ट्री में, खाद इंडस्ट्री में, और बहुत सारे इंडस्ट्री जो हैं वो अपना रॉ मटेरियल एग्रीकल्चर से लेते हैं, जैसे चीनी मिल हो गया, जैसे कपड़े का मिल हो गया। रॉ मटेरियल कहां से आता है? तो वो सही थे कि जब तक, क्योंकि जितने भी आपके विकसित देश है ना, उनका बैकबोन इंडस्ट्री है, उनका बैकबोन क्या है? इंडस्ट्री है। तो नेहरू गलत नहीं थे, लेकिन इतने बड़े देश में जहां पे हमें जीरो से शुरुआत करनी थी, तो उसके लिए प्रॉपर होमवर्क चाहिए। होमवर्क के बिना तो नहीं होगा ना।
ऊपर से सैंतालीस से पचास का जो समय था, एक तरह का अकाल पड़ गया और बिना एग्रीकल्चर के, इसलिए जो पहला पंचवर्षीय योजना था वो महज एक खाना पूर्ति थी। इसलिए पढ़ते होगे कि फर्स्ट फाइव प्लान पूरी तरह से कृषि को समर्पित था, यही पढ़ते हो ना, वो सही था समय की गए। लेकिन नेहरू को पांच साल मिल गए, तो उन्होंने, उनका एक फ्रेंड था महालनोबिस, नाम सुना होगा, तो कैलकाटा में इंडियन स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर थे, तो उनसे कहा गया कि आप इंडिया के इंडस्ट्री के डेवलपमेंट के लिए एक मॉडल बनाइए, और उसी मॉडल पे सेकेंड फाइव प्लान बेस्ड था, नेहरू महालनोबिस मॉडल, अगर आपको याद हो। और वो जो मॉडल था वो भी हमारा अपना नहीं था, वो रशिया का जो मॉडल था उसका फोटोकॉपी था, क्योंकि रशिया हेवी इंडस्ट्री में उस वक्त और आज वक्त रशिया के सामने कोई नहीं टिकता है, ये भी आप ध्यान रखिए। इसलिए भारत में जो औद्योगिकरण शुरू हुआ ना, जितने भी इंडस्ट्री लगे उसमें रशिया का सपोर्ट था, रशिया का सपोर्ट था। रशियन ने हमें बहुत मदद की, रशियन टेक्नीशियन ने आकर के पूरे इंडिया में इंडस्ट्री लगाया। देखो पास्ट में जो हुआ उसका बेनिफिट अभी कैसे मिला, एक मैं आपको करंट समझाता हूं। यूक्रेन वॉर के बाद भारत ने रशिया से तेल खरीदना शुरू किया और अभी भारत अपने कुल रिक्वायरमेंट का 50% से ज्यादा रशिया से खरीदता है। तो गल्फ से जो हम लोग खरीदते थे ना, उसकी क्वालिटी अलग होती है, वो थोड़ा इंफीरियर होता है। और रशिया से जो खरीदते हैं वो है ब्रेंट क्रूड, जो उसकी क्वालिटी क्या होती है, उसकी क्वालिटी बेहतर होती है। अब वो कच्चा तेल जो है, क्या डायरेक्टली हम उसको यूज कर सकते हैं? नहीं। उसका क्या होता है, शुद्धिकरण ना, प्योरिफिकेशन, उसके लिए क्या चाहिए, रिफाइनरी। तो उसका रिफाइनरी अलग होता है, किसका, रशिया वाला। लेकिन हमारे पास रिफाइनरी है गुजरात में, कब लगा, सेकेंड फाइव प्लान में, उसका बेनिफिट इंडिया को आज मिल गया ना। पाकिस्तान के पास नहीं था उस तरह का रिफाइनरी, पाकिस्तान ने फिर भी, पहले तो रशिया ने मना कर दिया, फिर भी पाकिस्तान ने अपने लोगों को दिखाने के लिए उसने रशिया से खरीदा। रिफाइन कहां होगा, रिफाइन कहां होगा, नहीं होगा पाकिस्तान में। दुबई गया, दुबई से गुजरात आया, गुजरात में रिफाइन हुआ, फिर दुबई गया, तब दुबई से पाकिस्तान गया, रेट वही पड़ गया। ऊपर से भारतीय कंपनियों ने भी क्या किया, कमा लिया। पॉइंट समझ में आ रहा है ना? तो ये तो सेकेंड फाइव प्लान जो था, कहा था बिगिनिंग ऑफ न्यू इंडिया। इसमें देखोगे बहुत सोची समझी पॉलिसी, जितने भी आर्थिक मोर्चे पे जितने भी बड़े बड़े भारत में डेवलपमेंट हुए ना, आपको या तो 1956 में मिलेगा या 1955 के लास्ट में, उन्नीस सौ इक्यावन में कुछ नहीं मिलेगा। एक एक करके मैं बता रहा हूं। सबसे पहला जो पब्लिक सेक्टर बैंक बना था एसबीआई, कब? 1955 में। सेकेंड फाइव प्लान से एक पहले एक बहुत बड़ा बैंक प्राइवेट सेक्टर में जो इंडस्ट्री को लोन देता है, उसकी स्थापना भी 1955 में हुई थी। उस बैंक का नाम बता सकते हो? वर्ल्ड बैंक के रिक्वेस्ट पे भारत सरकार ने बनाया था उस बैंक को, आज भी है और भी भारत का चौथा सबसे बड़ा बैंक है।
आईसीआईसीआई, ये भी 1955 का है। एलआईसी की स्थापना कब हुई? एलआईसी 1956 में। भारत में कंपनी अधिनियम कब आया? 1956 में। इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो मेन हमारा 1956 का है। लाइसेंसिंग पॉलिसी 1956 का है। जबकि पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुआ? तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान जो था पूरी तरह किसको समर्पित था? लेकिन वो मैंने क्या कहा, एक महज फॉर्मेलिटी था, क्योंकि दोनों कारण थे कि इतने बड़े देश में हेवी इंडस्ट्री के लिए आपको अपना होमवर्क करना पड़ेगा, होमवर्क करना पड़ेगा। और दूसरा सैंतालीस से पचास जो है एक तरह से क्या कहोगे, हाँ, वो अरे खाने पीने का शॉर्टेज था ना, अकाल पड़ गए थे। बहुत पुरानी बात नहीं, जो बंगाल में अकाल पड़ा था, सुने कि तीस लाख लोग मरे थे, तो उसका भी असर तो रहा ही हुआ ये। तो वो मैंने क्या कहा, वो एक महज फॉर्मेलिटी था। तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान जो है बिगिनिंग ऑफ न्यू इंडिया, नए भारत की शुरुआत हुई है उन्नीस सौ छप्पन में। इसलिए आधुनिक भारत के निर्माता किसको कहा जाता है? और नेहरू जी ने इस चीज का ध्यान रखा कि भारत में जितने भी हेवी इंडस्ट्री लगेंगे पब्लिक सेक्टर, वो हर एक स्टेट में लगे। नहीं समझ में, हर एक स्टेट में लगे। कारण उसके पीछे रीजन, जिससे कि उत्पादन को लेकर के क्षेत्रीय असमानता ना बढ़े। अगर छप्पन से इकसठ तक अगर देखोगे मैप उठा के, तो ऑलमोस्ट हर एक स्टेट में वो लगा है। उन सारे स्टेट में भी लगा है जहां आज भी कोई जाने को तैयार नहीं है। यूपी में भी लगा, कोई नाम बताओ एक रिफाइनरी है मथुरा। बिहार में चले जाओ बोकारो था, अब तो इसमें ठीक है। यहां तक कि असम में भी दुलियाजान इंडियन ऑयल का। तो ये बड़ी सोच का नतीजा था, क्योंकि भारत में क्या होगा कि अगर इंडस्ट्रीज कुछ ही क्षेत्रों में सीमित हो जाएंगे ना, तो फिर भारत के टुकड़ा होने में इसका एक बड़ा, बहुत बड़ा क्या रहेगा योगदान। जो स्टेट आगे निकल जाता है ना, वो चाहता है कि हम एक अलग मुल्क बने, क्योंकि इकोनॉमी सब जगह है। जब रशिया जैसा सुपर पावर पंद्रह देशों में टूट गया, पंद्रह सत्रह पंद्रह देशों में टूट गया, तो भारत कौन सा चीज है? Economy is such a powerful thing. ठीक है, तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान की बात करें, वो एक गलत अवधारणा पे बेस्ड था। जरा देखो वो था क्या। अंग्रेजी में नेहरू जी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि whatever is physically possible is financially possible as well. इसका मतलब देखो, इंडस्ट्री लगाने के लिए हमें क्या क्या चीज चाहिए? बहुत कुछ चाहिए। लैंड चाहिए, लेबर चाहिए, मशीन चाहिए, देन टेक्नीशियन चाहिए, रॉ मटेरियल चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, और सबसे ज्यादा ये चाहिए।
नहीं, तो इसको कहते हैं फाइनेंशियल रिसोर्स। तो सरकार ने क्या अज्यूम किया कि पैसे के अलावे अगर बाकी चीज की समस्या नहीं है तो फिर पैसा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। समझने की कोशिश करो, पैसे के अलावे बाकी चीजों की समस्या नहीं है तो पैसा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। गवर्नमेंट इतना कॉन्फिडेंट क्यों था? आरबीआई मशीन लेके खड़ा था। समझने की कोशिश करो कि गवर्नमेंट ने एज्यूम किया कि पैसे के अलावे अगर बाकी किसी चीज की समस्या नहीं है तो पैसा प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। तो गवर्नमेंट इतना कॉन्फिडेंट क्यों था? ठीक है, क्योंकि ये पॉलिसी थी घाटे की, और एग्जैक्टली यही हुआ। Second five year plan second half, आधे टाइम के बाद पैसे की जबरदस्त किल्लत हो गई और उसके बाद जो नोट छापने का काम शुरू हुआ वो रुका नहीं। बोर्ड पे देख के बताओ, जब जब भी भारत सरकार आरबीआई से बोरो करेगी तो मनी सप्लाई पे क्या असर पड़ेगा? बढ़ेगा। और ये जो है सौ रुपए मत देखो, ये हाई पावर्ड मनी है, इसका इंपैक्ट क्या होगा? बहुत ज्यादा होगा। और मनी के बारे में तो कई बार मैंने कहा है कि मनी अकेला डिमांड बढ़ाने में सक्षम है, लेकिन मनी अकेला सप्लाई बढ़ाने में सक्षम नहीं है। ठीक है, ये चीज ये रुका नहीं, किसी ने इस चीज को रियलाइज नहीं किया इससे देश में मनी सप्लाई क्या होगा, बढ़ जाएगा। तब उन्नीस सौ इकसठ जो है सेकंड फाइव प्लान खत्म हुआ। खैर मिस्टर नेहरू को क्रेडिट जाता है कि पूरे इंडिया में इतने बड़े स्तर पे इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए क्या पांच साल का वक्त पर्याप्त है? नहीं। तो अगर वो चाहते तो थर्ड फाइव ईयर प्लान जो उन्नीस सौ इकसठ में आया था उसको भी क्या होते, पूरा इंडस्ट्री को ही क्या करते, वो कंटिन्यू करते। लेकिन बड़े लोग होते हैं तो उनकी सोच बड़ी होती है। मिस्टर नेहरू का मानना था कि नहीं कि भारत का जो अभी भी बैकबोन एग्रीकल्चर है, एग्रीकल्चर को हम बहुत लंबे समय तक इग्नोर नहीं कर सकते हैं। अगर एग्रीकल्चर को हम इग्नोर करेंगे तो बाकी क्षेत्रों को भी बहुत आगे ये नहीं जाने देगा। इसलिए जब पढ़ते हो थर्ड फाइव ईयर प्लान में तो दोनों को बराबर वेट दिया गया। किसको? एग्रीकल्चर इंडस्ट्री। सेकेंड और थर्ड को कंपेयर करें, पांच साल का समय भारत में हेवी इंडस्ट्रीज के लिए पर्याप्त नहीं है, टू बी ऑनेस्ट। तो मिस्टर नेहरू अगर चाहते तो थर्ड फाइव ईयर प्लान को भी पूरी तरह किसको समर्पित करते हो, इंडस्ट्रीज को, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। कारण मैंने बता दिया। तो थर्ड फाइव ईयर प्लान जो है इक्वल वेट या भार किसको दिया गया, ठीक है, सबको सही जा रहा था, ठीक है। लेकिन जो वही प्रॉब्लम हो गया उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ उन्नीस सौ बासठ तक की बात करें तो इंडिया बहुत तेजी के साथ ग्रो कर रहा था। उस वक्त हमारा ग्रोथ रेट ऑफ इंडस्ट्री जो था मोर देन पंद्रह परसेंट। लग रहा था कि बहुत ही जल्द हम लोग जो है मतलब अच्छे कंट्री में हमारा जो नाम होगा, लेकिन ब्रेक लग गया कब? उन्नीस सौ बासठ में। और अगला पंद्रह साल जो है भारतीय अर्थव्यवस्था का काला दिन जिसको बोलते हो, उस पंद्रह साल में जो भी डेवलपमेंट हुआ ना, उसका नतीजा हम आज भी भुगत रहे हैं। बहुत सारे हमने गलतियां की। बासठ से मैं शुरू कर रहा हूं, ठीक है, पूरा सबको लिंक करके देखना है। बासठ में चाइना से लड़ाई, क्योंकि हम लोग थोड़ा ज्यादा ही दयालु हैं, तो भाई हमने किसी का नहीं कुछ बिगाड़ा, कोई हमसे क्यों लड़ाई करेगा। आपकी जो सोच है जरूरी नहीं कि सबकी सोच वैसे ही हो, ठीक है। तो चाइना से हम लड़ाई हार गए। चाइना ने बहुत बड़ा क्षेत्र भी क्या किया, कैप्चर किया। और बासठ में ये हो गया कौन सा फ्रंट, ईस्टर्न फ्रंट ना, वेस्टर्न फ्रंट खाली था। तो बासठ में पाकिस्तान भी अटैक करने वाला था, किधर भारतीय फौजें उस साइड लड़ रही हैं, कश्मीर पूरा क्या है, खाली है, तो अब कश्मीर हासिल कर लिया जाए। वो तो बड़ी बड़ी शक्तियां थी, रशिया हमेशा इंडिया के सपोर्ट में आता है, तो अमेरिका ने भी ऑब्जेक्शन किया तो नहीं हुआ। अब जब बासठ में हम हार गए, उसके बाद तो ये हाल हो गया कि हमारा जो है देश बॉर्डर सुरक्षित नहीं था। ऊपर से बासठ में हारे, चौसठ में नेहरू का डेथ हुआ, वो सेटबैक, पैंसठ में फिर पाकिस्तान से लड़ाई। तो लड़ाई में आर्थिक मोर्चे पे सब हारते हैं, विन जो होता है ना पॉलिटिकल, ठीक है, कैजुअलिटी सबका होता है। तो दोनों बॉर्डर क्या था, असुरक्षित था। तो हमने आम लोगों की जरूरत का सामान जो है छोड़ करके और लड़ाई का सामान बनाना शुरू कर दिया कि पहले भाई देश सुरक्षित हो। ऊपर से आ गया मिड सिक्सटीज का जबरदस्त अकाल, जबरदस्त अकाल, और भारत फूड ग्रेन्स का एक सबसे बड़े इंपोर्टर देश में शामिल हो गया। यानी देश के भीतर खाने की समस्या थी और बॉर्डर पे दोनों तरफ जो है ये बुरा हाल था कि हम लोग गेहूं के सबसे बड़े आयातक देश में हो गए थे। किससे आयात करते थे? अमेरिका से। पीएल फोर फोर एटी याद होगा। और अमेरिका के साथ हमारे रिलेशन तो क्या कहोगे, ऐसे एक जैसे रहे नहीं। जब हमने उनकी बात मान ली अच्छा हो गया, नहीं मानी बुरा हो गया। जो उनके देश में सुअर उनके गेहूं नहीं खाते थे वो गेहूं भेजना शुरू कर दिया। तभी जो है शास्त्री जी बने थे तो क्या नारा दिया था, जय जवान जय किसान। खैर बहुत बुरा दौर था, पूरे दुनिया में भारत जो है मजाक का विषय था, पूरे दुनिया में मजाक उड़ाया जाता था। एक देश जो हमेशा जहाज पे ही है, क्योंकि हमारा खाने पीने का सामान पानी वाले जहाज से आता था, तो जहाज डूबा तो देश भी डूब गया। बड़ी मुश्किल से उन्नीस सौ इकहत्तर में फिर लड़ाई शुरू हो गई।
याद करो कैसे, पाकिस्तान से। लड़ाई में एक आर्थिक मोर्चे पे सबकी हार होती है, उससे हम उभरे नहीं, राजनीतिक अस्थिरता उन्नीस सौ तिहत्तर में मिसेस गांधी ने फिर क्या किया, इमरजेंसी लगा दिया, सारे लीडर्स को कहाँ भेज दिया, जेल में। तो जेल में सारे मिल गए, चोर चोर मौसेरा भाई, और जेल में उन्होंने पार्टी बना ली, जनता पार्टी। सतहत्तर में जब आम चुनाव हुआ तो पूरा देश जो है ना मिसेस गांधी और कांग्रेस के खिलाफ था, और जनता पार्टी पूर्ण बहुमत से सरकार बनी। मिसेस गांधी प्राइम मिनिस्टर रहते हुए भी चुनाव हार गए। रायबरेली, यूपी तो सबका सेंटर रहा इस मामले में। इलाहाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर के बाद ही तो प्राइम मिनिस्टर को अरेस्ट करने पुलिस पहुंच गई थी, ये स्थिति था। तो 77 जो है ना, जब हम ये चुनाव हुआ, मोरारजी देसाई कौन बने प्राइम मिनिस्टर, तब तक हमारी इकॉनमी बर्बाद हो चुकी थी। 77 में जो इंडस्ट्री का ग्रोथ रेट 15% से ज्यादा था वो 1% से कम हो गया। इस 15 साल में एक एक करके सारे लिंक करोगे, सारे सिलेबस कैसा है। और हमारा जो है आ, क्या कहा जाए, वो सरकार पूर्ण बहुमत से सरकार बनी थी। इस 15 साल में एक ही हमारा अचीवमेंट रहा है और वो है हरित क्रांति, बासठ से सतहत्तर। इस 15 साल में अगर एक अचीवमेंट इंडिया का है तो क्या है वो? ग्रीन रेवोल्यूशन, कि हम जो है फूड इंपोर्टर से किसमें कन्वर्ट हो गए, एक्सपोर्टर। बहुत बड़ा अचीवमेंट था। जो भी स्वामीनाथन जी रिस्पॉन्सिबल थे, हाल तो उनका डेथ हुआ मेरे ख्याल से, अभी डेथ हुआ है, ठीक है, बहुत बड़ा अचीवमेंट था। अब देखो ना, उस हरित क्रांति से पहले भारत पूरे दुनिया के लोगों के आगे हाथ फैलाया था गेहूं के लिए, और अभी पूरी दुनिया जो है भारत के आगे हाथ फैलाया हुआ, किसके लिए? गेहूं के लिए, साठ साल में। लेकिन जिनको श्रेय जाना चाहिए भारत के किसान, उनको ये श्रेय अभी तक नहीं मिला है। हम लोग शुरुआत कर रहे थे ये तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान का जो सेकेंड हाफ था वहां से प्रॉब्लम शुरू हुआ। उसके बाद नोट छापने का जो काम शुरू हुआ वो रुका नहीं, और निरंतर, चूंकि सरकार के लिए पैसा प्राप्त करने का इससे कोई आसान जरिया नहीं था। और आपके सामने है कि जब जब भी भारत सरकार आरबीआई से बोरो करेगी तो मनी सप्लाई क्या होगा, बढ़ेगा। मौद्रिक घाटा, घाटे की वित्त व्यवस्था, किसी ने इस चीज को रियलाइज नहीं किया कि इंडिया में मनी सप्लाई क्या होगा, जरूरत ज्यादा बढ़ेगा, फिर इकोनॉमी को संभालना मुश्किल हो जाएगा। और इसका जो असर है वो उन्नीस सौ बासठ के बाद दिखना शुरू हो गया। बासठ के बाद तो ऐसी हालत खराब हो गया, सरकार के हाथ खाली हो गए थे, खाने के लिए अन्न नहीं है, लड़ाई का सामान बनाने के लिए पैसा नहीं है, तो नोट छापा कौन? आरबीआई। और बासठ के बाद भारत में इसका असर शुरू हो गया, एक नए भारत का जन्म हुआ।
महंगा भारत। उन्नीस सौ बासठ तक इंडिया बहुत ही सस्ता हुआ करता था। आप जाएं घर पे किसी बुजुर्ग से बात करें, अब तो पेरेंट्स नहीं बल्कि ग्रैंड पेरेंट्स। और उन्नीस सौ बासठ में जो कॉलेज प्रोफेसर्स होते थे उनकी सैलरी दो सौ रुपया होती थी। स्कूल टीचर जो सीनियर थे उनका डेढ़ सौ और जो जूनियर थे सौ रुपया। उनसे जाके बात करो, वो आपसे कहेंगे, बताएंगे कि मोर देन कंफर्टेबल, मतलब हम लोग खर्च नहीं कर पाते, इतना पर्याप्त था, इतना पर्याप्त था उन्नीस सौ बासठ तक। कितना सस्ता था, मैं कुछ एग्जांपल ले रहा हूं। उन्नीस सौ सैंतालीस जब हम आजाद हुए थे तो दस ग्राम सोने की कीमत थी अठारह रुपया। दस ग्राम सोने की कीमत कितनी थी? अठारह रुपये। आप लोग कुछ लेट नहीं हो गए? अरे क्लास में आने से नहीं, धरती पे आने पे बहुत लेट हो गए। उन्नीस सौ पचपन में मैक्सिमम रेट जो है वो पचपन रुपया था और उन्नीस सौ बासठ तक ये पंचानवे रुपया रहा, सौ से नीचे। उसके बाद इस पॉलिसी के कारण जो है मनी सप्लाई बढ़ा, तो डिमांड और गैप सप्लाई के बीच गैप क्या हुआ? बढ़ गया। जो गैप क्रिएट हुआ ना, वो गैप आज भी आप देख सकते हैं, अभी तक है। सिर्फ उतना ही नहीं, एक और बड़ी समस्या हो गई। ये जो मनी सप्लाई बढ़ा, इससे एक नए अर्थव्यवस्था का जन्म हुआ जिसको हम कहते हैं पैरेलल इकोनॉमी। जिसको हम क्या कहते हैं? पैरेलल, जहां सब कुछ ब्लैक होता है। आज भारत में दो तरह की इकोनॉमी है, रियल इकोनॉमी जहां सब कुछ व्हाइट है, और दूसरा पैरेलल इकोनॉमी जहां सब कुछ क्या है? ब्लैक है। अब ये दोनों रेल की दो पटरी नहीं है कि कभी नहीं मिलेंगे। ये जो पैरेलल इकोनॉमी है ये रियल इकोनॉमी को बुरी तरह से हर्ट कर रहा है, ये आपको हर्ट कर रहा है, ये अगले जनरेशन को और ज्यादा हर्ट करेगा। इस सब के पीछे इस पॉलिसी का बड़ा योगदान है, क्योंकि जो पैरेलल इकोनॉमी है वहां पर जो पैसा इन्वॉल्व है, ब्लैक मनी जानते हो ना? ब्लैक मनी जानते होगे, किस कलर का होता है? नहीं देखा है, हा? कलर मैंने पूछा, नहीं देखा है कभी? कलर वही होता है, ठीक है। तो यूपी तो माफियाओं का है राज है, पता है आपको। ठीक है, स्कूटर पे चलता है, घर से बीस करोड़ निकलता है, बताओ ये हाल है। तो ये पैरेलल इकोनॉमी, अब इतना ज्यादा ये पैरेलल इकोनॉमी का जो ग्रोथ है ना, वो रियल इकोनॉमी से कहीं ज्यादा है। ये क्यों हर्ट कर रहा है आपको, क्यों हर्ट कर रहा है? तो उसके पीछे कारण देखो, जानकारी हो। जो लोग ब्लैक मनी कमाते हैं, बहुत कमाते हैं, तो ब्लैक मनी का सबसे ज्यादा यूज जो है वो किस सेक्टर में है? अब पता है, रियल एस्टेट में। फ्यूचर प्लानिंग बढ़िया है रियल एस्टेट में। ऐसा क्यों?
क्योंकि रियल इकॉनमी में ही उतने बड़े पैसे को एब्जॉर्ब करने की, सोखने की क्षमता है, और कोई सेक्टर नहीं है। घर में कैश रखोगे सेफ नहीं है, कब मोदी जी रात को आठ बजे प्रकट हो जाए, ये भी एक समस्या है। ऊपर से हो सकता है आप गोल्ड खरीदें, नहीं गोल्ड रखोगे कहाँ, गोल्ड भी तो कहीं ना कहीं रखना पड़ेगा ना, ठीक है। लेकिन रियल एस्टेट, तो रियल एस्टेट में सबसे ज्यादा यूज किसका होता है? ब्लैक मनी का। नतीजा रियल एस्टेट का दाम क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है और इतनी तेजी से बढ़ रहा है, खास करके लैंड और ऊपर से बिल्डिंग, कि ये आम आदमी के पहुंच से बाहर हो गया, बाहर हो गया है। अब होता क्या है कि न्यू जनरेशन हमेशा पुराने वाले से ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, ज्यादा टैलेंटेड है। अब रियल एस्टेट न्यू जनरेशन के पास हर एक प्रॉब्लम का समाधान है। नया जनरेशन कुछ अलग तरीके से सोचता है और मेरे हिसाब से इससे बेहतर कुछ नहीं है। ये सब चीजें आपको जो है ऐसे नहीं मिलेगी, करंट की क्लास करो हो सके, कुछ नहीं, इकॉनमी नहीं समझो कुछ नहीं समझ में आएगा। सबके पीछे क्या है? ये सबके पीछे ये है और कुछ नहीं है। तो जरा देखो होता क्या, हम लोग कहते हैं ना कि इंडिया बहुत बड़ा मार्केट है, बहुत बड़ा मार्केट है, पूरी दुनिया की कंपनियां भारत में आ रही हैं, सब लोग बना रहे हैं, सब लोग बेच रहे हैं, फिर भी समस्या डिमांड का नहीं किसका है, सप्लाई का है। अभी रिपोर्ट आया कि इंडिया ने जापान को पीछे छोड़ दिया कार मैन्युफैक्चरिंग में, क्योंकि अभी भी इंडिया में स्थिति यह है कि बहुत सारे मॉडल्स कार के ऐसे जिनका जो है वेटिंग पीरियड एक साल है, वेटिंग पीरियड एक साल है। कुछ आइडिया कि नहीं इसका? बिल्कुल है। श्रीनगर की बात करें, वहां पे अचानक से सब कुछ बदल गया, टूरिस्ट बढ़ते जा रहे हैं, तो वहां के लोगों के बीच में गाड़ी का डिमांड बढ़ गया है। तो श्रीनगर में जो अगर वो बुक करते हैं ना, तो वेटिंग तीन साल है, तो अब वो जा रहे हैं दूसरे स्टेट से खरीद के ला रहे हैं। तो प्रॉब्लम डिमांड का सप्लाई का है, सप्लाई का है, हम उतना सप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। अब क्या डिमांड जो इतना बढ़ रहा है भारत में, क्या उसके पीछे जनसंख्या एक कारण है? बहुत से लोग कहते हैं जनसंख्या मेन कारण, जो कि पूरी तरह से गलत है। पाकिस्तान की जनसंख्या 25 करोड़ है, लोग भूखे मर रहे हैं वहां, आटे की लाइन में 34 लोग अभी तक मर चुके हैं भगदड़ में। तो क्या वहां अच्छे, वहां जो पॉपुलेशन की बढ़ने की दर है वो करीब जो है 3.8 है, जो प्रतिस्थापन की दर। तो पॉपुलेशन बहुत तेजी के साथ वहां क्या हो रहा है, तो पॉपुलेशन बढ़ेगा तो क्या वहां पे जो मार्केट भी बढ़ेगा या प्रॉब्लम और क्या होगा, और बढ़ेगा। तो भारत में जो है ना, इतना बड़ा मार्केट है, उसके पीछे पॉपुलेशन में भी वन ऑफ the reason, लेकिन वो, वो मेन रीजन नहीं है। मेन रीजन है कि इंडियन इकोनॉमी को मिडिल क्लास ग्रुप जो है, ठीक है, वो रन कर रहा है। मिडिल क्लास, देखो वैश्वीकरण के बाद क्या हुए, बहुत सारे अपॉर्चुनिटी आया। हमारे और आपके बीच में एक जनरेशन का गैप है, तो 23-24 साल के एज में जब हम लोग थे तो हमें पता ही नहीं होता था कि करना क्या है। आज 23-24 साल के एज में जो लोग क्या कर रहे हैं, अच्छा खासा IT sector में सब कमा रहे हैं ना, और अगले जनरेशन में तो वो भी क्या होगा फिर और कम हो जाएगा। फालतू का हम लोग जो पढ़ाते हैं उससे बेहतर बचपन से क्या होगा, स्पेशलाइज पढ़ाई होगी। तो एक तो ये, अब भारत में कोई भी बिजनेस, कोई बिजनेस तभी तक बूम करता है, बहुत ध्यानपूर्वक इसको सुनना, तभी तक बूम करता है मतलब तेजी आती है जब तक वो मिडिल क्लास इनकम ग्रुप लोगों के दायरे में रहे। कोई बिजनेस जैसे ही मिडिल क्लास इनकम ग्रुप के लोगों के पहुंच से क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा ना, तो फिर वो बिजनेस कभी आगे नहीं बढ़ पाएगा, वो कोलैप्स कर जाएगा। और बेस्ट एग्जांपल मैं बता रहा हूं, रियल एस्टेट। रियल एस्टेट देखो होता क्या है, जिनके पास बहुत पैसा है, बहुत पैसा है, उनको सोचना क्या है, नहीं। जो गरीब लोग हैं वो घर के बारे में सोचते नहीं है, वो प्रधानमंत्री आवास योजना 2.5 लाख का वेट करते हैं, अपना बनवाए, चलो अच्छी बात है, लेकिन वो दूसरे का घर बनाते हैं, लेकिन अपने लिए तो उनके पास घर नहीं है। खैर, अब सपोज कि आप 25 साल के एज में या मान लो 30 साल के एज में आपको नौकरी लगी कानपुर में, आप बाहर से पढ़ने आए, बाहर से पढ़ने आए, तो सबका इच्छा होता है कि चलो शहर में भी क्या होता है, एक घर होता है, जितना हम रेंट दे रहे हैं उतना तो उतना में घर हो जाएगा। तो फिर आप कैलकुलेट करते हो कि 30 साल के एज में आप नौकरी कर रहे हैं, 60 साल में रिटायर करोगे तो कितना साल है, 30 साल है। उसके बाद जो है तो आप देखते हो मकान का जो फ्लैट आपको चाहिए तो वो करीब 60 लाख रुपए का है। तो आप अपना गुना भाग करते हो कि थोड़ा बहुत घर से लगा दें और बाकी बैंक से लोन लेके क्या करें, खरीद लें। तो जब तक हम रिटायर करेंगे तब तक सारा लोन क्या होगा, खत्म हो जाएगा। तो रिटायरमेंट के बाद अपना बिल्कुल लोन फ्री घर होगा। यानी आप जब एस्टिमेट करते हो, कैलकुलेट करते हो, तो आपको लगता है कि ये घर जो है आपके पहुंच के भीतर है। नहीं बात समझे, it is within your reach. Point समझ में आ गया? इसलिए आप क्या करते हो, ट्राई करते हो। तो ट्राई करते हो तो क्या होता है, आप सफल होते हो। अब घर जो है सिर्फ घर ही नहीं है, घर में देखो कितना सारा इकोनॉमिक एक्टिविटी जुड़ा हुआ है। जो बिल्डर घर बना रहा है, बैंक उसको भी लोन दे रही है, आप खरीद रहे हैं आपको भी। बैंक की कमाई दो तरह से है। रियल एस्टेट में दो चीजों का यूज बहुत ज्यादा होता है, सीमेंट और आयरन।
सीमेंट और आयरन। और भारत का जो आठ कोर सेक्टर है उसमें ये दोनों भी है। तो रियल एस्टेट में तेजी आएगा, ये दोनों सेक्टर भी क्या होंगे, ऊपर जाएंगे, ठीक है। अपॉर्चुनिटी, लेबर को जॉब भी मिलता है। पूरा जो गल्फ में आज कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, तो कौन काम कर रहा है? पचास से साठ लाख तो भारतीय गल्फ में काम कर रहे हैं, लेबर ग्रुप में कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, वहां सारे काम कर रहे हैं। अब हुआ क्या, ब्लैक मनी का इन्वॉल्वमेंट बढ़ता जा रहा है। कुछ दिन के बाद उसी प्रॉपर्टी का दाम जो है अब एक करोड़ बीस लाख हो गया, एक करोड़ बीस लाख। अब आप नौकरी करते हो, आप गुना भाग करते हो, आपको लगा कि एक नौकरी तो छोड़ दो, दो नौकरी भी करेंगे फिर भी नहीं हो पाएगा। यानी अब ये आपके दायरे से क्या हो चुका है, बाहर हो चुका है। और फिर आप एफर्ट नहीं लोगे, और एफर्ट नहीं लोगे तो सफल भी नहीं होगे। रियल एस्टेट क्या होगा, क्रैश कर जाएगा। बहुत से एग्जाम्पल हैं, आपके नोएडा में चले जाइए, यही चीज हुआ। करीब पांच लाख फ्लैट जो है रेडी टू मूव, बीस परसेंट रेट कम हो चुका है, फिर भी खरीदने वाला कोई नहीं है। और सिर्फ ठीक है, चूंकि ये रियल एस्टेट आम आदमी के पहुंच से बाहर हो चुका है, एक तो ये कारण है। दूसरा कारण है न्यू जनरेशन की सोच, जो बहुत स्मार्ट है। देखो, पुराने और नए लोगों के बीच में एक बेसिक अंतर है। पुराने लोग अपने बारे में कम सोचते थे, समाज के बारे में ज्यादा सोचते थे। और न्यू जनरेशन अपने बारे में पहले सोचता है, फिर मानते इस चीज को, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता है। न्यू जनरेशन, मैं जानता हूं हमारे बहुत सारे मित्र हैं, हमारे जूनियर भी हैं, जो कैपेबल हैं, घर खरीद सकते हैं, लेकिन देखिए उनका मानना है कि घर खरीदना लाइफ का सबसे गलत डिसीजन है, और वो हंड्रेड परसेंट सही है। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, हो सकता है ये आपके भी काम आए, आपके भी काम आए। मान लो मैंने दिल्ली में घर, घर खरीदा दो करोड़ का, ठीक है, दो करोड़ का घर है, अगर उसमें से ब्लैक मनी हटा दो ना, अगर ब्लैक मनी नहीं होता तो बीस लाख में कोई नहीं खरीद पाता, इतना इन्वॉल्वमेंट ब्लैक मनी का है। तो दो करोड़ रुपया चाहे मैंने अपने जेब से लगाया, बैंक से लोन लेके, मेरा इन्वेस्टमेंट कितना है, दो करोड़ है, तो दो करोड़ रुपया मैंने इन्वेस्ट किया, तो उस पर मैं इंटरेस्ट लूज कर रहा हूं, अरे उस पर मैं इंटरेस्ट लूज कर रहा हूं ना। तो ओपन मार्केट में आराम से दिल्ली से जगह में थोड़ी भी आपको फाइनेंस की जानकारी है तो दो परसेंट पर मंथ आदमी कमा लेता है। दो परसेंट पर मंथ ज्यादा आपको लग रहा है तो एक परसेंट कर दो, तो दो करोड़ रुपए का एक परसेंट कितना, दो लाख रुपए। तो पर मंथ मैं दो लाख रुपए लूज कर रहा हूं, जिस घर का रेंटल वैल्यू है चालीस हजार, नहीं समझ में, यानी चालीस हजार बचाने के लिए मैं दो लाख रुपया लूज कर रहा हूं। ईएमआई का टेंशन अलग, अरे ईएमआई का टेंशन अलग, ऊपर से फ्लेक्सिबिलिटी का भाव, अपना घर है तो वहीं रहना पड़ेगा, किराया का तो उठाओ दूसरे घर में चले जाओ। तो न्यू जनरेशन ऐसा सोचता है कि घर खरीदना इससे लाइफ का कोई बेकार डिसीजन है ही नहीं, इसलिए they don't buy. क्योंकि ये किराए पर हो गए ठीक है तो सेविंग ज्यादा है, ठीक है, कोई कंपल्सन नहीं कि आप यही रहिए, आप कल यहाँ है परसों वहाँ। आजकल तो है ना वो मूवर्स एंड पैकर्स वाला जो है, अब कुछ नहीं करना, उठा के पहुंचा देगा। जो सामान आप यहाँ से उठाए तो नया घर में वहीं रखेगा वो, इतना बढ़िया हो गया है। ये पुराने लोग थोड़ा अलग थे। पुराने लोग क्या थे ना, अरे किराया के मकान में अपना कम से कम घर होना चाहिए, रिश्ते वाले आएंगे तो क्या कहेंगे, एक अपना घर तक नहीं है। ये थिंकिंग थी। न्यू जनरेशन ऐसा नहीं सोचता है। इसका असर दिखना शुरू हो गया। अब जैसे कुछ हमारे IT industry है, ठीक है, वो हब हैं, जैसे बेंगलुरु, then Hyderabad, then Pune. एक नाम सुना ग्रुप का, ओयो ग्रुप का। ओयो ग्रुप जो पता है ना, होटल पर प्रोवाइड करता है। अब चूंकि न्यू जनरेशन का बिहेवियर चेंज हो गया, अब देखो इन्होंने क्या किया बिग सिटीज में, अब पूरा जो है अपार्टमेंट ये लोग ले लेते हैं लीज पे, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल, और छोटा छोटा उसको अपार्टमेंट में कन्वर्ट कर दिया, three B H K, two B H K, four B H K, well furnished. आपके ट्रांसफर हो गए या जॉब मिल गई आपको पुणे में, कुछ नहीं, अपना ये वाला बैग उठाओ, अपना आजकल सब कुछ ऑनलाइन हो जाता है सारा, क्या करो वहां पे सब कुछ आपको मिलेगा, साल भर आना है, दो साल आना है, ठीक है सर, आपको रेंट पे करना है, और जिस दिन खाली किए अपना बैग उठाओ चले आओ, क्या जरूरत है करने का। तो कहीं से भी तो ये जो सोच है ना, ये भी रियल एस्टेट के कोलैप्स के कारण है। और मेरा अपना मानना है कि ये इससे बेहतर कोई सोच नहीं हो सकती, क्योंकि इतना ज्यादा दिन पर दिन ब्लैक मनी का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है कि प्राइस इतना तेजी से बढ़ रहा है। अगर हम बात करें कानपुर की, आज से करीब तीस चालीस साल पहले एक स्कूल टीचर अपना लिमिटेड कमाई से भी कानपुर में जमीन खरीद के घर बनवा लेता था। आज सोच सकता है वो? खरीदना दूर की बात है, सोच सकता नहीं सोच सकता है। और दो तीन जनरेशन के आगे जाओगे तो सोचना तो दूर की बात है, नहीं आदमी के ख्याल में नहीं आया कि कानपुर में जमीन खरीद के क्या करें हम, घर बना ले। तो इसके कारण ठीक है, तो मिडिल क्लास इनकम ग्रुप जो है ना, ये इंडिया का ड्राइविंग फोर्स है। और कोई बिजनेस, मैंने क्या कहा, कोई भी बिजनेस तब तक फ्लरिश करता है जब तक वो मिडिल क्लास इनकम ग्रुप के लोगों के दायरे में रहता है। जैसे ही उनके पहुंच से बाहर चला गया, वो बिजनेस कोलैप्स कर जाएगा। ये पॉइंट समझ में आ रहा है? इक्यानवे में इंडिया में रिफॉर्म का काम शुरू हुआ, रिफॉर्म काम शुरू हुआ और उसके बाद अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुआ, जो मैंने उदाहरण दिया है। अपॉर्चुनिटी जो है बहुत तरह से क्रिएट हुआ है। जो यंगस्टर्स हैं, क्या उनके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुआ है? जो मैंने अपना उदाहरण दिया कि जब मैं बाईस तेईस साल का था तो हमें ये नहीं पता था कि करना क्या है। आज बाईस तेईस साल में बच्चे क्या कर रहे हैं, ठीक ठाक कमा रहे हैं। क्या ग्रामीण क्षेत्र में भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुआ है? बिल्कुल हुआ है। ये अलग बात है कि आपकी माइंडसेट उस तरह से नहीं है, लेकिन वो भी बदलेगा, क्योंकि यहाँ पे कल्चर है सरकारी नौकरी का, बस ट्वेल्थ करो और लग जाओ। लेकिन वो भी कल्चर आएगा। जैसे गुजरात वगैरह में देखिए सरकारी नौकरी का कल्चर ही नहीं है। तो उसके अलावे देखिए, उसके अलावा देखोगे अगर आपको जो है ऑनलाइन आता है, कंप्यूटर आता है, तो घर बैठ के आप जो है दुनिया भर का कमा सकते हो, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हो, जहाँ पे कमाने वाले कितना कमाते हैं। आपने नाम सुना होगा राकेश झुंझुनवाले का, उसने पाँच हजार रुपये से शुरू किया था और जब उसका डेथ हुआ है तो उसका प्रॉपर्टी था चालीस हजार करोड़ रुपए। तो वो कर सकता है तो आप क्यों नहीं कर सकते हो? क्योंकि आपको कुछ नहीं पता है या सब कुछ गलत ही पता है। ठीक है, वर्ल्ड इकॉनमी, अब खैर आपके बैच में नहीं, यूपीएससी मेंस के बैच में पढ़ाता हूँ पूरा वर्ल्ड इकोनॉमी डिटेल में। वहाँ पे जाने के बाद बच्चे कमाते हैं, बहुत कमाते हैं सारे। अब कहाँ से मुझे मैसेज आता रहता है सर आज मैंने सत्तर हज़ार कमाया तो मैं पर मंथ डेढ़ लाख कमा रहा हूँ, घर का खर्चा भी चल रहा है, पढ़ाई भी चल रहा है। तो एक लखनऊ से फ़ोन किया था, मैसेज किया था, सर मैंने एक दिन की कमाई से आज फोर व्हीलर खरीद लिया। तो शुरुआत तो करनी पड़ेगी ना, सब कुछ रेडीमेड आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, एक तो वैश्वीकरण की देन है, ऊपर से सरकार की पॉलिसी आई, ग्रामीण क्षेत्र में हालात बदले, मनरेगा आ गया। गांव का अगर आइडिया हो तो क्या गांव में भी जो है लोगों की स्थिति बदली है? बिल्कुल। मैं जब छोटा था तो गांव में अगर एक लेबर को बुलाओ तो दस आता था, आज दस को बुलाओगे एक भी नहीं आएगा। ऐसा एक्सपीरियंस। अरे गांव में लेबर है आपको? नहीं है, क्योंकि उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुआ है और वो भी अपने आप को लोअर इनकम ग्रुप से लोअर मिडिल में कन्वर्ट कर चुके हैं। तो 91 के बाद क्या हुआ ना कि चारों तरफ वैश्वीकरण के दौर में अपॉर्चुनिटी क्रिएट हुआ है। अगर आप नहीं उसको अवेल कर पा रहे हैं तो आप इसका मतलब ये नहीं कि नहीं है। हमारा स्टेट पीछे रह गया क्योंकि हम लोग हैं ही mentally we are very backward, हमें कुछ पता ही नहीं है, सब कुछ गलत ही पता है। यस, आप देखो यूपी तो लग रहा है थोड़ा इंप्रूव करेगा, बिहार की स्थिति तो और भी क्या है, वहां की सरकार ने रोड बनवा दिया, बिजली लगवा दिया, अब उसके बाद सरकार को समझ में आया कि अब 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 आगे क्या करना है। ठीक है, दस साल से जो है सरकार वहीं रुकी हुई है जहां पहले थी, कि अब इसके आगे क्या करना है। ठीक है, तो अब कुछ नहीं भी नहीं हो रहा है। ठीक है, तो अपॉर्चुनिटी सबके लिए है। अब 91 के बाद क्या हुआ ना, देखो तीन तरह के लोग होते हैं, एक हाई इनकम ग्रुप पीपल, दूसरा मिडिल क्लास इनकम और तीसरा लोअर। तो जब तक कोई व्यक्ति एक ग्रुप में रहता है ना तो उसका डिमांड तकरीबन सेम रहता है। आपको मैं किस कैटेगरी में रखूं? मिडिल क्लास, मिडिल क्लास में तो आप जब से होश संभाले इसी क्लास में हैं, तो चेक करना अपने अपने बारे में कि आपका जो डिमांड है ना वो तकरीबन मोर लेस क्या है, सेम है, वही फिक्स है ना।
नहीं समझ में अरे आपका जो डिमांड है, मंथली डिमांड जो भी करो, मोरलेस क्या है, सेम है ना। तो जब तक कोई व्यक्ति एक इनकम ग्रुप से बिलोंग करता है ना, उसका डिमांड सैचुरेट रहता है। लेकिन जैसे ही कोई व्यक्ति अपने ग्रुप को छोड़ के अगले ग्रुप में मूव करता है, उसका डिमांड बहुत तेजी से बढ़ता है। कल को रिजल्ट आएगा, आपका क्वालिफाई करके, उसका देखना अपना रंगत ही बदल जाएगा। कहोगे कि पता नहीं लोग जो है ढाबे पे कैसे चाय पीते हैं, नहीं। तो डिमांड अचानक से क्या होता है, बढ़ता है। अब मिडिल तो 91 के बाद ये ग्रुप कन्वर्जन बहुत ज्यादा हो रहा है। मिडिल क्लास इनकम ग्रुप के लोग किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, हाई में। लोअर क्लास इनकम ग्रुप के लोग मिडिल क्लास। और जब कुछ लोग तो इतने लकी हैं कि लोअर से सीधे हायर में पहुंच गए, ऐसे भी लोग हैं बड़े किस्मत वाले हैं। ये, तो ये जो ग्रुप कन्वर्जन है ना, ये बहुत तेजी के साथ हो रहा है। और इसी के कारण क्या है कि डिमांड बहुत ज्यादा हो रहा है। उसके पीछे बहुत से कारण सरकार की पॉलिसी है, ऊपर से वैश्वीकरण का दौर आया, इंफ्रास्ट्रक्चर, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है, लोग भी क्या हो गए अब अवेयर हो गए। अभी भारत की जनसंख्या कितनी है, 140 करोड़, तो तकरीबन 411 मिलियन यानी 41 करोड़ लोग जो है वो मिडिल क्लास इनकम ग्रुप की कैटेगरी में है। और तीन साल के भीतर ये पहुंच जाएगा इकहत्तर करोड़ पे, अगले तीन साल के भीतर। इसका मतलब समझ आ रहा है कुछ? यानी लोअर से, यानी आने वाले समय में भी जो भारत का मार्केट है वो बढ़ेगा, घटेगा, बढ़ेगा और बहुत तेजी के साथ बढ़ेगा। ठीक है, तो लोअर क्लास इनकम ग्रुप जो हैं वो मिडिल में कन्वर्ट हो रहे हैं और इसलिए डिमांड हो जाता है। अब देखो गांव में भी लेबर क्लास का देखता हूं मैं, अच्छा खासा स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ लोग मेंटेन करें। पहले तो क्या कहोगे, मैंने जो देखा है खाने के लिए कुछ भी नहीं होता था, वो सब खाते थे जो आजकल मिलेट, मिलेट जानते हो, रागी, अरे मिलेट यार इस बार है, मिलेट नहीं जानते हो? मिलेट जिसको हम लोग इंफीरियर मानते हैं, जैसे रागी जानते हो, रागी का रोटी बनता है, रागी नहीं जानते हो? ब्लैक कलर का होता है ना, ब्लैक और कुछ इस तरह का। आप लोग नहीं आइडिया है, किचन से कोई लेना नहीं है, जो कि कम पानी में भी जो है क्या कहोगे उपजा सकता है और न्यूट्रिशन उसमें बहुत ज्यादा होता है। तो भारत सरकार उसी को प्रमोट कर रही है क्योंकि भारत में उत्पादन बहुत ज्यादा होता है। तो ये भारत की बात करें ग्रुप कन्वर्जन, ठीक है। तो भारत में ठीक है, वही मैंने कहा कि न्यू जनरेशन भी रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि उनका जो सोचने का तरीका है, जो कंज्यूमर, उनका जो बिहेवियर है वो पुराने लोगों से थोड़ा डिफरेंट है। तो 1962 की बात करें, भारत के लिए एक नया है, उसमें एक नए भारत का जन्म हुआ, महंगा भारत मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, सब कुछ महंगा हो गया और जो डिमांड सप्लाई के बीच गैप क्रिएट हुआ वो गैप अभी भी आप देख सकते हो, देख सकते हो। सिर्फ इतना ही नहीं, इसके अलावा एक नया अर्थव्यवस्था का जन्म हुआ और वो है पैरेलल इकोनॉमी, जहां सब कुछ क्या है, ब्लैक है। और आज की बात करें तो पैरेलल इकोनॉमी जो है उसका ग्रोथ जो है रियल इकोनॉमी से ज्यादा है। पैरेलल इकोनॉमी रियल इकोनॉमी को नुकसान पहुंचा रहा है। पैरेलल इकोनॉमी आपको हर्ट कर रहा है, हमें हर्ट कर रहा है और अगले जनरेशन को तो। और कारण जो आपको पता ही था कि रियल एस्टेट में सबसे ज्यादा है। अरे बहुत बेसिक चीज है, बचपन से लोग सुनते हैं कि बेसिक नीड तीन ही होता है, रोटी, कपड़ा और मकान, ये है ना। तो आजादी के 75 साल बाद, 75 साल से ज्यादा ही हो गया जो भी है, तो रोटी का जुगाड़ तो हो गया, कपड़े का जुगाड़ भी हो गया, लेकिन आज भी एक आम भारतीय के लिए जो हाउसिंग या घर है आज भी सपना है। बिल्कुल उसी तरह जैसे कि ये बिल्कुल लग्जरी का चीज है। हाउसिंग क्या है इसके लिए बेसिक जरूरत है, बुनियादी चीज है। ठीक है, सरकार काम कर रही है और हर एक व्यक्ति को घर देने की बात हो रही है, ठीक है, चलो अच्छी बात है, ये बहुत पहले हो जाना चाहिए। लेकिन अभी भी हाउसिंग आम लोगों के पहुंच से क्या है, बाहर है। ठीक है, तो न्यू जनरेशन ने उसका विकल्प ढूंढ लिया, उसका विकल्प ढूंढ लिया। तो ये दो समस्या शुरू हुई। अब भारत में एक महंगे भारत का जन्म हुआ, जिसके कारण आज अंतर्राष्ट्रीय मोर्चे पे हम चाइना और यहां तक कि बांग्लादेश से भी मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इन सब देशों में लेबर क्या है, बहुत सस्ती है, और हमारे देश में लेबर क्या है, महंगा हो गया है। तो लेबर जो है उसका श्रम का मजदूरी हम पे करते हैं, जो उत्पादन लागत का क्या है, हिस्सा है ना। तो उत्पादन लागत हमारा ज्यादा है, उत्पादन लागत ज्यादा होगा तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हमारी वस्तुएं क्या हो जाएंगी, महंगी हो जाएगी, तो हमारा निर्यात फिर क्या होगा, कम होगा। तो पास्ट में बहुत सारी हमसे गलतियां हुई हैं, गलतियां हुई हैं, और नब्बे इक्यानवे में इतनी बड़ी इकॉनमी रातों रात कोलैप्स नहीं करती है, उसके पीछे बहुत सारी गलत पॉलिसी थी, जिसमें एक ये भी था, कौन, ये रुका नहीं। तीसरा जो पंचवर्षीय योजना इकसठ से छियासठ, उस पांच साल में, पांच साल में सरकार ने जितना खर्च किया उसमें 20% से ज्यादा योगदान इसी पॉलिसी का था। सोच सकते हो, 20% से ज्यादा, कम है कि ज्यादा, ये बहुत ज्यादा। किसी ने इस पॉलिसी को, देखिए, किसी ने भी इस चीज को रियलाइज नहीं किया कि इससे जो है इकोनॉमी तबाह हो जाएगी, डिमांड सप्लाई के बीच गैप क्या होगा, बढ़ेगा, और साथ साथ रियल इकोनॉमी का भी क्या होगा, सॉरी पैरेलल इकोनॉमी का क्या होगा, ग्रोथ होगा। और देखिए, चलता रहा। उसके बाद तो बासठ चौसठ के बाद तो हालत खराब हो गया। मिसेज गांधी आई, उन्होंने तो जो भी बचा था वो भी खत्म कर दिया, क्योंकि उनकी सरकार अल्पमत में आ गई थी। या देखिए, तो हॉर्स ट्रेडिंग बोलते हैं, पैसा लेकर के नेताओं की खरीद बिक्री का काम जो है, यानी भारतीय राजनीति का मौद्रीकरण जो है मिसेज गांधी ने ही शुरू की।
हाँ हाँ, सतहत्तर में सरकार बनी थी जनता पार्टी की और पूर्ण बहुमत से, तो पांच साल जो कम से कम चलना चाहिए ना, उन्नीस सौ अस्सी में गिर गया। यही सब था। खैर, तो ये चला गए, चलते चलते किसी ने क्या नहीं किया, क्योंकि गवर्नमेंट के लिए पैसा प्राप्त करने का ये सबसे क्या था, आसान तरीका था। और गवर्नमेंट ने ठीक है चला, तो उन्नीस सौ नब्बे में ये इकोनॉमी कोलैप्स कर। नब्बे में पता है ना, तब तक बहुत दे चुकी थी। और नब्बे में जब इकोनॉमी कोलैप्स किया तो दोनों फ्रंट पे, एक्सटर्नल और इंटरनल, हमारी आर्थिक स्थिति भिखारियों से भी बदतर थी। कई बार मैं बता चुका हूं कि विदेशी ये मुद्रा भंडार जो है वो एक बिलियन डॉलर से कम हो गया, जो मात्र ग्यारह दिन के आयात के लिए पर्याप्त था। और तब हम आईएमएफ के प्रोग्राम में गए थे। आईएमएफ ने बहुत सारी शर्तें मनवाई हमसे, कहा कि सोने को गिरवी रखो, अड़सठ मीट्रिक टन सोना हमने क्या किया, गिरवी रखा, अड़सठ मीट्रिक टन, एक मीट्रिक टन होता है एक हजार किलो का। तब आईएमएफ ने हमें क्या किया, लोन दिया। इतना ही नहीं, बहुत सारी और भी शर्तें मंगवाई। और ये वो सारी शर्तें होती हैं जो विकसित देशों की तरफ से आता है। खैर, इंटरनल फ्रंट पे, आर्थिक मोर्चे पे सरकार के जितने भी घाटे थे हमारे देश के, वो खतरे के निशान से ऊपर थे। सरकार के पास कुछ भी नहीं बचा था, पूरी इकॉनमी चौपट हो गई। लेकिन नरसिम्हा राव हमारे बने और उन्होंने रिफॉर्म का काम शुरू किया। उन्होंने कहा कि अब छोटा मोटा काम पॉलिसी से कुछ होने, रिफॉर्म का तो पता है ना, बड़े स्तर पे बदलाव। तो यानी पुराने जो जितने भी पॉलिसी है उनको क्या करना, पूरी तरह से छोड़ करके और बिल्कुल एक नए पॉलिसी पे आए जो पुराने से बिल्कुल क्या हो, अलग हो, उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। ये तो खैर उनको एक अच्छे वित्त मंत्री की जरूरत थी और उन्होंने किसको ढूंढा, मनमोहन सिंह। और इन्होंने चौबीस जुलाई, याद है ना, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे भारत में आर्थिक सुधार के कार्यक्रम शुरू हो गए। अब रिफॉर्म तब तक तो इस पॉलिसी ने बहुत नुकसान पहुंचा दिया था। अरे ये जो पॉलिसी है तब तक तो उसने क्या किया था, बहुत नुकसान पहुंचा दिया था। अब रिफॉर्म का मतलब ही होता है कि पुराने पॉलिसी को पूरी तरह से छोड़ना तो और नए पॉलिसी के साथ आना। तो इक्यानवे के रिफॉर्म में क्या इस पॉलिसी को छोड़ के छोड़ना चाहिए था कि नहीं? अरे तब तक तो बहुत नुकसान पहुंचा चुका था ना। तो इक्यानवे में फिर मैं रिपीट कर रहा हूं, ठीक है, those people who are newcomers, बहुत से फेस में देख रहा हूं जो मैं पहली बार देख रहा हूं, ठीक है। कौन कौन लोग हैं जो पहली बार मेरी क्लास में हो? एक तो आप पहले बताइए, ये आप लेट आए हो, नहीं आप तो पहले से हो, ठीक है, आप ये बाकी है नहीं, जो पीछे के चार गर्ल्स हैं वो उनको चेहरा से पहचाना हो इधर, हाँ आप पहली बार आए हो, ठीक है, पहली बार आए हो, ठीक है, कोई बात नहीं, नेवर से पहली बार। हाँ।
तो रिफॉर्म यानी सुधार, सरकार पॉलिसी बदलती है तो पॉलिसी में जो सरकार बदलाव करती है दो तरह से, एक छोटा मोटा और एक बड़े स्तर पे। तो जो बड़े स्तर पे पॉलिसी बदलाव होता है ना, उसको हम कहते हैं आर्थिक सुधार। यानी कोई सरकार अपने पुराने पॉलिसी को क्या करती है, पूरी तरह से पूरी तरह से छोड़ देती है। अब क्वेश्चन पूछोगे पूरी तरह से क्यों छोड़ देती है, क्योंकि वो अब काम नहीं कर रहे हैं, और बिल्कुल एक नए पॉलिसी के साथ आती है जो पुराने वाले से बिल्कुल क्या है, अलग है, लेकिन उन्हीं सारे उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए तभी क्या होगा रिफॉर्म। तो 91 में रिफॉर्म का काम शुरू हो गया, ठीक है। तो मनमोहन सिंह की बात करें, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट, तभी भी ये पॉलिसी चल रहा था, लेकिन इसने जितना नुकसान पहुंचाना था उससे ज्यादा ही पहुंचा दिया। तो 91 के रिफॉर्म में क्या इस पॉलिसी को छोड़ देना चाहिए? हाँ या ना? बिल्कुल। और एक नया पॉलिसी लेके आए। तो ये जो पॉलिसी है घाटे की वित्त व्यवस्था, जिसको आप मौद्रिक घाटा कहते हो, 91 के रिफॉर्म में इस पॉलिसी को छोड़ देना चाहिए। लेकिन हालात इतने खराब थे कि मनमोहन सिंह चाह के भी इस पॉलिसी को नहीं छोड़ पाए। ये पॉलिसी 91 के बाद भी चला और इसके लिए मनमोहन सिंह को हम गलत ठहरा नहीं सकते हैं। पीछे देखो कारण क्या था। मनमोहन सिंह ने इस पॉलिसी को बंद करने की सोची, लेकिन उन्होंने रियलाइज किया कि अगर अचानक से इस पॉलिसी को बंद कर देंगे फिर सरकार के पास पैसा कहां से आएगा? नहीं समझ में आया? सरकार के पास पैसा कहां से आएगा? जब तक कोई एक वैकल्पिक व्यवस्था हम नहीं कर लेते हैं तब तक तब तक क्या होगा, इसको नहीं बंद करेंगे। तो इन्होंने इस पॉलिसी को जारी रखा 91 के बाद भी, लेकिन उन्होंने एक वैकल्पिक व्यवस्था की, नया कंसेप्ट लेके आए। नाम बताओ। एलपीजी तो मॉडल था, सब जानते हो, लेकिन नहीं बता पाए। ठीक है, नया कंसेप्ट वो लेकर आए जिसका नाम था विनिवेश। सारा कंसेप्ट मनमोहन सिंह का ही है, इस गवर्नमेंट का कुछ नहीं है। अंतर यह कि वो स्लो थे, ये फास्ट है। निजीकरण की बात मनमोहन सिंह करते हैं, ये थोड़ा, ये सरकार कहती है थोड़ा क्या होता है, पूरा, ये अंतर है। ठीक है, विनिवेश किसका कंसेप्ट है? मनमोहन सिंह का है। तो विनिवेश का कंसेप्ट लेके आए, हमें पढ़ना बहुत डिटेल में, ठीक है। और वो सरकार इतनी सिंसियर थी इसको लेके कि एक अलग से मंत्रालय बनाया गया, विनिवेश मंत्रालय, अब नहीं है, बाद में उसको वित्त मंत्रालय में मर्ज कर दिया। तो किसी भी काम के लिए अगर एक अलग से मंत्रालय बनाया जाता है, इसका मतलब सरकार उस चीज को लेके क्या है, बहुत सीरियस है। और जब मंत्रालय बनेगा तो मंत्री बनेगा। तो आपको पता है कुछ, भारत का पहला और आखिरी विनिवेश मंत्री कौन था?
वो आज भी जीवित हैं, पुणे में रहते हैं, बीजेपी में थे, वो इंडियन एक्सप्रेस के एडिटर थे, वर्ल्ड बैंक में काम कर चुके हैं, बहुत ही जेन्युइन पर्सन। उनका नाम है अरुण शौरी। नाम सुना है? अरुण शौरी जो है, ठीक है, पहले वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ में काम करते हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं। और आ, उनके जो है जो आर्टिकल्स होते थे वो दुनिया के बड़े बड़े जर्नल्स में पब्लिश होते थे। तो बहुत सारे फॉरेन राइटर्स को मैंने पढ़ा है, उन्होंने अपने बुक में अरुण शौरी के आर्टिकल को कोट किया है। ईमानदार भी थे। बाद में उनको उन्नीस सौ सतासी की बात है, इंडियन एक्सप्रेस का एडिटर अपॉइंट कर दिया गया था। तो पेपर जो पढ़ते होगे तो एक होता है एडिटोरियल पेज, कहाँ होता है वो? पेपर के बीच में होता है ना। ये वो दौर था कि भारत की एक कंपनी बहुत तेजी से ग्रो करी थी, रिलायंस। और रिलायंस जो है उन्होंने सब कुछ इस्तेमाल किया। कहीं से अगर कहोगे ठीक है तो फेयर तो उनका बिजनेस नहीं है। गुजराती जितने बिजनेस कर रहे हैं तो फेयर तो नहीं है, देश को कहीं ना कहीं इन्होंने चीट किया है। इसलिए आम लोगों का आज भी इस ग्रुप पे बहुत भरोसा नहीं है। इसके बदले टाटा पे ज्यादा भरोसा है। सिर्फ यहीं की बात नहीं है, पूरे दुनिया में, पूरे इंडिया में कहीं भी चले जाओ, बिरला ग्रुप है, अदानी ग्रुप है, ये ग्रुप बहुत बड़े हैं, रिलायंस ग्रुप है, टाटा ग्रुप है, लेकिन सबसे भरोसे का जो है ग्रुप कौन सा है? टाटा है। ठीक है। और मैंने क्या कहा, ये आपकी बात नहीं है बल्कि पूरे इंडिया में ये चीज देखोगे। हमारे गांव में चले जाओ, लोग वैसे भी कहते हैं कि लोहे में टाटा जूते में बाटा, कि लोहा अगर टाटा का जूता अगर बाटा का है तो क्वालिटी से बेहतर नहीं। तो ये दौर था। और इन्होंने बहुत सारे घोटाले भी किए थे। क्या नाम था उसका? अरे इसका जो मुकेश अंबानी का फादर था वो तो और बहुत बड़ा कलाकार था, धीरूभाई अंबानी। मैनिपुलेट करके यहाँ तक कि इसके ऊपर चार्ज भी लगे थे कि बॉम्बे डाइंग का जो मालिक है नस्लू वाडिया, जो जीना का दामाद है, उसके ऊपर जानलेवा हमला भी करवाया था। ये तो इन्होंने क्या किया, इंडियन एक्सप्रेस के फ्रंट पेज पे एडिटोरियल लिखना शुरू कर दिया। पंद्रह दिन तक लगातार लिखा अगेंस्ट रिलायंस विथ प्रूफ कि how this company is cheating the nation. और पंद्रह दिन के बाद रिलायंस का जो शेयर तीन सौ इकतीस रुपए का था वो सतासी रुपए पे आ गया। बाद में इनको हटा दिया गया। अरे ये लोग अपना सरकार है, इन लोग के खिलाफ कौन कोई बोल सकता है। ये तो इनको पहला बनाया गया, पहला भी निवेश मत के तो ठीक है। तो उनको जो है इक्यानवे के बाद भी घाटे की वित्त व्यवस्था पॉलिसी कंटिन्यू कर गया। इसके लिए मनमोहन सिंह को हम ब्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि उनका कहना बिल्कुल सही था, अचानक हम बंद कर देंगे तो सरकार के पास फिर पैसा कहां से आएगा। तो जब तक कोई वैकल्पिक व्यवस्था नहीं करेंगे तब तक ये पॉलिसी चलता रहेगा। ये तो ये खैर विनिवेश का कंसेप्ट आ गया। लेकिन दिक्कत इंडिया में ये है कि हर एक पांच साल के बाद क्या होता है, चुनाव होता है। तो फिर जो है साल आया उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ संतानवे एनडीए की सरकार थी और वित्त मंत्री कौन था? यशवंत सिन्हा। तब वित्त मंत्रालय और भारत सरकार के बीच एक ऐतिहासिक समझौता हुआ और इस पॉलिसी को खत्म कर दिया गया। इस पॉलिसी को खत्म कर दिया, यानी घाटे की वित्त व्यवस्था को पूरी तरह क्या कर दिया गया? खत्म कर दिया गया। यानी ये जो ट्रेजरी बिल है उसका नाम क्या है? ये जो ट्रेजरी बिल है उसका नाम क्या है? एडहॉक ट्रेजरी बिल। तो एडहॉक ट्रेजरी बिल जो है इसको खत्म हो गया, ये अब नहीं है, स्क्रैप कर दिया गया उन्नीस सौ संतानवे में। घाटे की वित्त व्यवस्था पॉलिसी को हमने क्या कर दिया? पूरी तरह से खत्म कर दिया, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। इसने जो प्रॉब्लम क्रिएट किया वो प्रॉब्लम अभी भी हम फेस कर रहे हैं और अगला जनरेशन तो और फेस करेगा। एक ट्रेजरी बिल और आ गया, कौन सा? तो ये आज भी है और इसका इस्तेमाल आरबीआई करती है अंडर एसएलआर। एसएलआर जो है वो क्या कहा जाए, आ, तो एसएलआर जो है उसमें इसका इस्तेमाल करती है। ठीक है, तो जरा हम बात करें आ, ये चलो अब मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ये पॉलिसी समझ में आ गया। अब घाटे की वित्त व्यवस्था, इसको हम लोग कहते थे मौद्रिक घाटा। मौद्रिक घाटा मतलब कि सरकार के घाटे का मौद्रीकरण हुआ। इसका मतलब सरकार के घाटे को पूरा करने के लिए जितना भी घाटा था आरबीआई ने क्या किया? नोट छापा, ठीक है, वित्त की व्यवस्था की। अब चूंकि ये पॉलिसी खत्म हो गया है, अब सरकार के घाटे को पूरा करने के लिए आरबीआई नोट नहीं छापती है, तो मौद्रिक घाटा का कंसेप्ट भी भारत में क्या हो गया? खत्म हो गया। उसके बाद ही भारत सरकार मूव किया है राजकोषीय घाटा, राजकोषीय घाटा पे। खैर ये पॉलिसी खत्म हो गई। अब हम बात कर रहे थे इसके, अब हम सेकंड पे जा रहे हैं। ये पॉलिसी खत्म हुआ, इसके बदले आरबीआई एक नया पॉलिसी लेके आई, उसका जरा नाम देखो, उसका नाम क्या है? ठीक है, नई पॉलिसी लेके आई उन्नीस सौ सत्तानवे, घाटे की वित्त व्यवस्था खत्म हो गया। चलो मैं इस पे जो क्वेश्चन पूछा है वो मैं आपके सामने रखता हूं। ये क्वेश्चन आपका दोनों पूछा है, यूपीएससी में भी और पीसीएस में भी। ये जो घाटे की वित्त व्यवस्था थी, इस पॉलिसी का मेन उद्देश्य क्या था? सोच के बताओ, आपके सामने लिखा हुआ है। घाटे की वित्त व्यवस्था जो पॉलिसी, उसका मेन उद्देश्य क्या है? बोर्ड पे लिखा हुआ आंसर, ग्रोथ को पूरा करना, यानी ग्रोथ को क्या करना। ठीक है, ये क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन दोनों में आया, यूपीएससी में भी आया और पीसीएस में आया। यूपीएससी में तो दो साल पहले आया। क्वेश्चन ठीक है, मुश्किल है, इजी है, काफी इजी है। तो कमिंग टू नाउ इस पे उन्नीस सौ सत्तानवे ये पॉलिसी खत्म हो गया, इसके बदले एक नई पॉलिसी आई, वेज एंड मीन्स एडवांसेस, वामा। अब इसका हिंदी बहुत ही कठिन है, तो कभी नहीं याद रहेगा। वामा, ठीक है, वेज एंड मीन्स एडवांस नाम सुना है, ये है क्या जरा देखो, ठीक है, वेज एंड मीन्स एडवांसेस, इसका हिंदी ढूंढ के लिख लेना, ठीक है, मुझे नहीं याद रहता है। Ways and means advances, means advances, ये उन्नीस सौ सत्तानवे में आया और ये अभी तक चल रहा है। इसमें क्या है जरा देखो, क्योंकि दोनों के बीच में कंफ्यूजन होता है। जो घाटे की वित्त व्यवस्था में क्या था, भारत सरकार आरबीआई से लोन लेती थी, पर्पस क्या था, अपने बजट के खर्चे को क्या करना, पूरा करना, या अपने घाटे को पूरा करना। ये तो घाटे की वित्त व्यवस्था खत्म हो गई, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आरबीआई जो है अब भारत सरकार का बैंक नहीं रहा। आज भी सरकार का बैंक कौन है? तो यहां भी भारत सरकार आरबीआई से एडवांस लेती है जो ऋण की प्रकृति का होता है, बिल्कुल सेम। आई रिपीट, यहां भी भारत सरकार आरबीआई से क्या लेती है, ऋण लेती है, या उल्टा कर लो आरबीआई भारत सरकार को एडवांस देती है ऋण के प्रकृति का। लेकिन इसका जो मकसद है ना, वो बजट को नहीं पूरा करना है, घाटे के लिए नहीं, बल्कि गवर्नमेंट का जो डे टू डे खर्चा होता है एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए, अगर उसमें किसी तरह का शॉर्टेज हो जाए ये, तो फिर आरबीआई से ये एडवांस ले सकती है। बिल्कुल उसी तरह से जैसे आपका मंथली जो भी पॉकेट खर्च है और कभी-कभी कम पड़ जाता है तो फॉर the timing किसी से ले लेते हो ये, तो ये अपने regular day to day expense, क्योंकि इतना बड़ा नेटवर्क है, जो मैंने आपसे क्या कहा, पार्लियामेंट का सेशन चलता है तो एक दिन का खर्चा, एक घंटे खर्चा कुछ करोड़ रुपया है। तो अगर तो जो एडमिनिस्ट्रेशन सरकार को चलाने में अगर किसी तरह का शॉर्टेज है तो वहां पे फिर जो है आरबीआई क्या करती है, एडवांस देती है। इस पैसे को लेकर के अपने बजट के खर्चे को पूरा नहीं कर सकती है। कौन? आरबीआई, भारत सरकार, या अपने घाटे को पूरा नहीं कर सकती है। अंतर समझने की कोशिश करो तो दोनों में अंतर क्या है, जरा देखिए हम लोग फिर से। दोनों में चीजें कॉमन है। कॉमन क्या है कि दोनों केस में आरबीआई भारत सरकार को पैसा देता है, दोनों की प्रकृति क्या है, ऋण की है। लेकिन अंतर है। अंतर क्या है कि घाटे की वित्त व्यवस्था में जो आरबीआई से भारत सरकार लोन लेती है अपने घाटे को क्या करने के लिए, और देखिए अपने बजट को फाइनेंस करने के लिए, और यहां पे सरकार जो है आरबीआई से जो एडवांस लेती है अपने डे टू डे अपने एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए। पॉइंट समझ में आ रहा है? दूसरा, घाटे के वित्त व्यवस्था में आरबीआई का, भारत सरकार का जो बोरोइंग पावर था वो क्या था? अनलिमिटेड। अनलिमिटेड मतलब बिना किसी लिमिट के, उसी का गलत फायदा उठाया। लेकिन यहां पे वेज एंड मीन्स एडवांसेज में अनलिमिटेड नहीं है, ये लिमिटेड है, और ये लिमिट तय करती है आरबीआई, और वो भी क्वार्टरली बेसिस पे, यानी तीन महीने का। अब जैसे मान लो पहले क्वार्टर का आरबीआई ने कहा, मान लो मैं आरबीआई हूं, आप सरकार हो, तो आरबीआई ने कहा सरकार से ठीक है पहले क्वार्टर में हम 6000 करोड़ तक आपको दे सकते हैं। पहले क्वार्टर में कितना? 6000 करोड़। ये कौन तय करता है? आरबीआई। अब जिस क्वार्टर में पार्लियामेंट का सेशन है तो उसमें क्या करना चाहिए? बढ़ा गया घटाएगा? बढ़ा दिया, 8000 करोड़ कर दिया। तो इस तरह का है, ठीक है। दूसरा जो है, इस पे ब्याज के दर ज्यादा है, किस पे? वेज एंड मीन्स एडवांसेज। तो दोनों दो अलग चीज है, दोनों दो अलग चीज है। अब जब आप करंट पढ़ते हो, क्यों मैंने बार बार कहता हूं कि कंसेप्ट नहीं है तो करंट समझ में नहीं आएगा। जब आप आर्थिक समीक्षा पढ़ते हो, करंट पढ़ते हो, तो भी अब जैसे सर्वे आया कि जब लॉकडाउन खत्म हुआ या लॉकडाउन के दौरान सबके ऊपर फर्क पड़ा, हम आप और साथ साथ गवर्नमेंट भी। आपने पढ़ा जीएसटी कि कैसे जीएसटी कंपनसेशन का जो बिल है केंद्र सरकार ऊपर क्या हो गया, बढ़ गया था, केंद्र सरकार स्ट्रगल कर रही थी। तो अब जैसे पेपर में आता है कि आरबीआई के द्वारा उठाए गए कदम या भारत सरकार के द्वारा उठाए गए कदम, तो आप तो सीधे रटते हो, रटते हो। तो अब जैसे लॉकडाउन हुआ तो सरकार के हाथ भी क्या हो गए, खाली हो गए ना। तो क्या सरकार को मदद की जरूरत नहीं है? मदद की जरूरत है। तो आरबीआई जो है, जब पढ़ते हो आरबीआई के द्वारा उठाए गए कदम, तो पहला कदम आपको मिलेगा इसके बारे में, इस लिमिट को आरबीआई क्या करेगी, बढ़ाएगी या घटाएगी? सोच के बताओ, बढ़ाएगी घटाएगी? बढ़ाएगी। आप लग, लगता है कि आप सही हो? अरे कहीं ना लॉजिक भी तो काम करता है ना, बढ़ाई घटाएगी, आपने कहा बढ़ाएगी। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि आपको लगता है कि आप सही हो? बिल्कुल सही हो, क्योंकि गवर्नमेंट को भी क्या चाहिए, ज्यादा पैसा चाहिए, क्योंकि सरकार की अपनी कमाई भी क्या हो गई, हो गई। तो पहला जो है, पहला आरबीआई ने जो कदम उठाया, पहला क्या कहा, पहला क्या कदम उठाया, तो डब्ल्यू ए एम ए के अधीन जो है सरकार का जो ऋण है उसके लिमिट को आरबीआई ने क्या कर दिया, बढ़ा दिया। तो समझोगे कंसेप्ट होगा तभी तो करंट समझ में आएगा। और अगर क्वालिफाई करना है तो भीड़ से हट जाओ, भीड़ में खो गए हो, सब लोग एक ही घटना चक्र से पढ़े जा रहा है, बार बार एग्जाम दे रहे हो, कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है। बुक पढ़िए, प्रॉपर बुक पढ़ोगे तभी जाके समझ में आएगा। वो खड़ा होकर दस पेज लिखवा देने से कुछ नहीं होने वाला है। यार देखता हूँ बच्चों को छः छः महीने से पढ़ रहे हैं, ठीक है, उसके बाद भी वही एक क्वेश्चन का आंसर नहीं दे सकते, लिख नहीं सकते, बोल नहीं सकते, ये सब प्रॉब्लम तो है ही। I this point clear. तो एक जो पॉलिसी थी वो खत्म हो चुकी है, घाटे की वित्त व्यवस्था, लेकिन उसने अच्छा खासा नुकसान पहुंचा दिया। चलो देर आए दुरुस्त है, उन्नीस सौ संतानवे में पॉलिसी खत्म हो गई। लेकिन अब हम लोग सेकंड पे आ रहे हैं। सेकंड मतलब बाजार सुधारीकरण। बाजार सुधारीकरण मैं दोनों में अंतर बता रहा हूं, फिर आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। घाटे के वित्त व्यवस्था जो भी था उसका मेन उद्देश्य क्या था? ग्रोथ रेट को पूरा करना। और सरकार अपने खर्चे को रोक नहीं सकती है, सरकार को फ्रंट से लीड करना है। इतने सारे हमारे देश में राज्य हैं, कुछ डेवलप्ड हैं, कुछ अंडर डेवलप्ड हैं, जो भी कारण है, लेकिन सबसे मेन कारण कौन है? गवर्नमेंट। जो स्टेट आगे निकल गया उसके आगे निकलने में सबसे बड़ा कारण वहां की सरकार है, और जो स्टेट बहुत पीछे रह गया तो बहुत पीछे रहने में भी सबसे बड़ा कारण क्या है? गवर्नमेंट है। तो घाटे की वित्त व्यवस्था को मैं कंक्लूड कर रहा हूं। भारत सरकार के लिए आरबीआई से पैसा प्राप्त करने का यह सबसे क्या था? आसान जरिया था। जब जब भी जितना पैसा चाहिए आरबीआई क्या था? प्रिंट करके देता था। उसके लिए क्या करना था? बस साइन करके देना था। किसी ने रियलाइज नहीं किया, इसके कारण जो है कंट्री में मनी सप्लाई क्या होगा? बढ़ेगा। और मनी के बारे में तो कई बार मैंने कहा है कि मनी अकेला डिमांड बढ़ा सकता है, लेकिन मनी अकेला सप्लाई नहीं बढ़ाएगा। जो हुआ बिल्कुल, जिसके कारण इंडिया में एक नया प्रॉब्लम शुरू हुआ। बाकी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया। एग्रीकल्चर हम आयात करते थे, अब हम निर्यात करते हैं। लेकिन जो ये जो दो प्रॉब्लम हुआ, डिमांड सप्लाई के बीच जो गैप क्रिएट हुआ वो अभी भी है। और साथ साथ देखोगे कि जो पैरेलल इकोनॉमी का जो ग्रोथ है वो दिन पर दिन क्या हो रहा है, बहुत तेजी के साथ बढ़ रहा है, बहुत तेजी के साथ बढ़ रहा है। ये सब पास्ट की पॉलिसी का नतीजा है। ठीक है, खैर हम लोग भुगत रहे हैं। फाइनल लाइन, फाइनल क्वेश्चन कि जब जब भी आरबीआई भारत सर, भारत सरकार आरबीआई से बोरो करेगी तो मनी सप्लाई पे क्या असर होगा? मनी सप्लाई बढ़ेगा, सेम रहेगा या घटेगा? बढ़ेगा। और ये जब आरबीआई फ्रेश करेंसी प्रिंट करती है, बैंकिंग पढ़ोगे हाई पावर्ड मनी, ये सौ मत देखो, इसका इंपैक्ट जो है वो कई गुना ज्यादा होगा। अब आइए सेकंड है मार्केट बोरिंग, बाजार सुधारीकरण। बाजार सुधारीकरण, मान लो मैं सरकार हूं, मैं गवर्नमेंट हूं, मुझे सौ रुपए की जरूरत है जो मेरा घाटा है, तो मेरे पास पहला विकल्प है कि मैं आरबीआई से बोरो करूं। लेकिन जब मैं आरबीआई से बोरो करता हूं तो मनी सप्लाई क्या होता है? बढ़ जाता है। तो मैंने तय किया कि आरबीआई से मैं बोरो नहीं करूंगा, मैं बोरो करूंगा मार्केट यानी पब्लिक से। पब्लिक से मुझे कितना रुपए चाहिए? सौ रुपया। तो मैंने क्या किया कि सौ रुपए का बॉन्ड जो है वो पब्लिक को जारी किया। बॉन्ड बता चुका मैं। और पब्लिक से कहा गया कि आप इस बॉन्ड को खरीद के क्या करें, सरकार को लोन दें। और भारत सरकार का जो बॉन्ड है आज भी भारत के लोगों के बीच में बहुत ही पॉपुलर है, कारण सरकार वर्ड से अभी भी लोगों का लगाव है। तो सौ रुपए का मैंने बॉन्ड जारी किया और पब्लिक ने क्या किया, उसको खरीदा। तो बॉन्ड खरीदने का क्या मतलब हुआ? बॉन्ड खरीद के आपने मुझे क्या किया, लोन दिया।
अब मैंने लोन क्यों लिया? मुझे अपने खर्चे को पूरा करना है, घाटे को पूरा करना है, तो मैं उस पैसे को क्या करूंगा? खर्च करूंगा। मैंने खर्च किया, पैसा दोबारा कहां गया? मार्केट में। मेरा पर्पस क्या हो गया? सॉल्व हो गया। मेरे पर क्या फर्क पड़ा? ऋण तो ऋण है, चाहे मैं आरबीआई से लूं या पब्लिक से। लेकिन अगर मैं पब्लिक से बोरो करता हूं तो मनी सप्लाई पे क्या असर? फिर से मैं पूरा सीक्वेंस बता रहा हूं। मुझे सौ रुपए चाहिए, मैंने सौ रुपए का बॉन्ड आप लोगों को जारी किया, आपने खरीदा, तो आपके जेब से सौ रुपए निकल के मेरे पास आ गया। ठीक है, मैंने लोन क्यों लिया? अपने खर्चे को पूरा करने के लिए। अब उस पैसे को मैंने खर्च किया, वो दोबारा पैसा कहां गया? मार्केट में। मेरा पर्पस सॉल्व हो गया। लेकिन इससे मनी सप्लाई पे क्या असर पड़ा कंट्री में? मनी सप्लाई बढ़ गया, सेम रहा या घट गया? मनी सप्लाई पे कोई फर्क नहीं पड़ा, सेम रहा। दोनों कंपेयर करो, मेरे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है, ऋण तो ऋण है, चाहे मैं आरबीआई से बोरो करूं या पब्लिक से। लेकिन जब मैं आरबीआई से बोरो करता हूं तो स्वाभाविक है कि मनी सप्लाई बढ़ेगा। लेकिन अगर मैं मार्केट से बोरो करता हूं तो मनी सप्लाई पे कोई फर्क नहीं पड़ा, नहीं फर्क पड़ा, तो दोनों में कौन बेहतर? आप इसलिए कहोगे क्योंकि आप कहोगे कि मनी सप्लाई पे से कोई फर्क नहीं पड़ा, यही कारण है ना। ठीक है, अभी आपने सिर्फ पॉजिटिव साइड देखा है, नेगेटिव साइड इसके बहुत सारे डायमेंशन है, क्योंकि ये अभी हमारे वर्तमान में जबरदस्त पॉलिसी है। मार्केट बोरोइंग बजट कितने का है? पैंतालीस लाख करोड़, तो अंठावन परसेंट जो है टैक्स से पूरा होगा, पांच परसेंट नॉन टैक्स, तिरसठ हो गया, और पैंतीस परसेंट जो है मार्केट बोरोइंग से, जिसको बाद में आप लोग राजकोषीय घाटा के नाम से जानते हैं। इसके बहुत सारे पहलू हैं, इसके लिंक बहुत सारे चैप्टर से हैं, वो हम लोग कल पढ़ेंगे। टाइम हो गया ना, पता ही नहीं चलता है। इतना मैसेज आया है कि गुड आफ्टरनून रेखा, हिंदी पढ़ाओ, इसका क्या मतलब हुआ?